Hello guys, welcome back to my channel. आज हम बात करने वाले हैं SCIENCE TWO के फोर्थ चैप्टर ENVIRONMENTAL MANAGEMENT के बारे में। ENVIRONMENTAL MANAGEMENT मतलब क्या होता है? जैसे कि नाम सजेस्ट करता है, ENVIRONMENT क्या होता है? ENVIRONMENT यानी हमारे सराउंडिंग्स में जो भी चीजें हैं, जितनी भी नेचुरल, आर्टिफिशियल जितनी भी चीजें इंक्लूड हो जाती है वो मेरा ENVIRONMENT कहा जाता है। सो, यहाँ पे थोड़ा सा ब्रॉडर कॉन्सेप्ट में हम देखेंगे कि ओवरऑल पूरे जो ये वर्ल्ड पे हमारा जो ENVIRONMENT इको, ECOSYSTEM है उसे हम कैसे मैनेज करें। मैनेज करना यानी कि उसे कैसे कंजर्व करें, कैसे प्रिजर्व करें, कैसे बचा के रखें नेक्स्ट फ्यूचर जनरेशन के लिए और हमारे इस करंट जनरेशन के लिए भी हम कैसे बेटर वे में रह सकते हैं, इस धरती पे कैसे हम चीजें बचा के रख सकते हैं। हम ह्यूमंस, अ, अ, इस धरती पे बहुत लेट आते हैं, जब, जब से ये पूरी दुनिया बनी है, ये कायनात बनी है, उसके बाद से ह्यूमंस बहुत लेट आते हैं इस दुनिया में, और ह्यूमंस आते हैं और धीरे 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 वो इतना, अ, पावरफुल, पावरफुल बन के डेवलपमेंट में इतने आगे निकल जाते हैं सब दूसरे ऑर्गेनिज्म से और अपनी इंटेलिजेंस वगैरह स्किल्स इस्तेमाल करके कि वो खुद ही के दुश्मन बन जाते हैं, साथ ही साथ वो ENVIRONMENT के दुश्मन बन जाते हैं। जितने वेस्टेज हम करते हैं, जितनी, अ, गंदगी हम फैलाते हैं, जितने ENVIRONMENT को डैमेज करते हैं अपने फायदे के लिए, बेटरमेंट, हमारे बेटरमेंट डेवलपमेंट के नाम पे हम फॉरेस्ट कट करते हैं, हम कितने पानी गंदा करते हैं। तो हम ये जो सारी जो करते हैं चीजें, जो ह्यूमन एक्टिविटीज हो गई सारी की सारी, जिससे नेचुरल, अ, कैलामिटीज में भी असर पड़ जाता है। आपने नोटिस किया होगा कि धीरे-धीरे क्लाइमेट चेंज कितना बुरा होते जा रहा है, ओजोन लेयर, अ, का प्रॉब्लम, अ, कितने सालों से हम पढ़ रहे हैं, लाइक मेरे स्कूल टाइम से मैं पढ़ रहा हूँ कि ओजोन लेयर डिप्लीट हो रही है। सो ये सारे air pollution, water pollution, soil pollution, uh, you know, so ये जितने भी प्रॉब्लम्स है ये काफी समय से हमारे पास है एंड काफी समय से हम इससे डील करने की कोशिश कर रहे हैं। तो इसीलिए that is one of the reason कि ये स्टूडेंट लेवल पे ये चैप्टर, आप ये जो टॉपिक है ENVIRONMENTAL MANAGEMENT, आप, अ, करीब एट, सेवेंथ, एट स्टैंडर्ड से ही पढ़ रहे हो इसके बारे में कि कैसे इसको हमें, ये क्या है, इश्यूज क्या है, प्रॉब्लम्स क्या है और हमें कैसे उसे सॉल्व करना है, कैसे रिस्पॉन्सिबल बनना है, as a responsible human, responsible citizen कैसे रिस्पॉन्सिबल बनना है कि हमें नेचर की रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी है, उसका ध्यान रखना है, उसे प्रिजर्व करना है, कंजर्व करना है। तो ये हम देखेंगे। बहुत ही प्यारा सा टॉपिक है, आ, बहुत ही, आ, इंटरेस्टिंग सा। Let me share the text book with you guys.
अगर आपने अब तक मेरे चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया तो जल्दी से जल्दी SUBSCRIBE करिए। एंड uh, बहुत सारे ऐसे ऐसे वीडियोस आपको मिलेंगे इस चैनल पे। एंड ऑलमोस्ट uh, हमारा पोर्शन हो चुका है SCIENCE TWO, SCIENCE 1 के तो हार्डली तीन चैप्टर बाकी मेरे ख्याल से अभी। So this is the text book as you can see. Fourth chapter ENVIRONMENTAL MANAGEMENT. तो स्टार्टिंग में ही हमें पता पड़ रहा है ECOSYSTEM क्या होता है, ECOSYSTEM का review. So ecosystem, what is ecosystem? Ecosystem क्या होता है? ECOSYSTEM इज बेसिकली आपके जितने भी आसपास का ENVIRONMENT में, ENVIRONMENT जो होता है, ENVIRONMENT में अलग-अलग इकोसिस्टम्स होते हैं। ECOSYSTEM एग्जैक्टली क्या होता है? It includes all the components of living and non living. Simple भाषा में अलग-अलग चीजें जो living and non living, living और नॉन लिविंग चीजें जो हमारे, अ, अ, आती है एक साथ, उसे हम ECOSYSTEM कहते हैं। सो, अगर एक, अ, अ, एक ECOSYSTEM की बात करूँ तो उसमें प्लांट्स, ट्रीज, अ, वाटर, now water is a thing which is not living, right? So water आ जाता है, ट्रीज आर लिविंग, सो ये लिविंग नॉन लिविंग की मैं बात कर रहा हूँ। ह्यूमंस, फिर एनिमल्स, इंसेक्ट्स, बर्ड्स, तो ये सब कुछ इंक्लूड कर देता हूँ। सनलाइट, सनलाइट, ओके, लाइट की जरूरत होती है हमें। सॉइल, ओके, सॉइल के मिनरल्स अलग-अलग, एयर, तो एयर के अंदर के अलग-अलग, अ, गैसेस कौन से हैं, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन। सो ये सब मिला के पूरा एक हम उसे ECOSYSTEM कहते हैं। ये एक बैलेंस्ड बरोबर होना चाहिए। अगर ECOSYSTEM बैलेंस नहीं होता है तो प्रॉब्लम हो जाती है, दिक्कत हो जाती है। सो, उसी के बारे में ये मैनेज करना, मैनेजमेंट उसी को कहते हैं बैलेंस। बैलेंस करना ही हमें देखना है कि कैसे हर चीज बैलेंस्ड रहे। Okay, so, uh, which are the types of consumers, ये सब क्वेश्चन कैंसल्ड है क्योंकि ये सब आप पहले पढ़ चुके हो। सो ये क्वेश्चंस आपको, आपको एक्चुअली आंसर करने चाहिए मुझे कमेंट में। तो which are the types of consumers, consumers कौन से कौन से तरह के होते हैं, तो एकदम सिंपल आपको ये लॉजिक पता होगा। Let's just see this food chain जो इन्होंने दिया है, उसी से हम बात करते हैं। सबसे पहले आपको दिख रहा है कि सनलाइट के वजह से, sunlight which is the source of energy for us, sunlight के वजह से plants and grass and trees and every greenery हमारा उगता है। Okay, plants are the self, वो खुद अपना खाना बनाने वाली चीज है, राइट? उसे ऑटोट्रॉप्स कहा जाता है। नाउ ऑटोट्रॉप्स प्लांट्स जो खुद अपना प्रोड्यूसर्स भी, सिंपल भाषा में प्रोड्यूसर्स भी हम कहेंगे, खुद अपना खाना बनाते हैं। ये इनको खाते हैं, लाइक लेट्स से यहाँ पे जो दिया है grasshoppers, grasshoppers plants, leaves, grasses basically खाते हैं, राइट? सो ग्रासहॉपर डिपेंड करता है अपने खाने के लिए ग्रास के ऊपर। So he is the first consumer, consume करता है ये, फर्स्ट प्राइमरी कंज्यूमर्स में आते हैं। ग्रासहॉपर्स को खाने वाले फ्रॉग्स हो गए, फ्रॉग्स को खाने वाले स्नेक्स हो गए, स्नेक्स को खाने वाले ईगल्स एंड वल्चर्स एंड ये सब हो जाते हैं।
ईगल्स जब मर जाते हैं तो वो डिकम्पोज हो जाता है, ऑर्गेनिक बॉडी हमारी पूरी डिकम्पोज हो जाती है। सो, उसको डिकम्पोज करने वाले micro organisms and bacteria and different जितनी भी चीजें हैं वो अगेन ENVIRONMENT में मिक्स हो जाती है। सो, ये एक जो पूरा हमने देखा, इट्स अ फूड चेन, ये एक, अ, जाली, एक फूड चेन है, ये एक, अ, यू नो सीक्वेंस में आगे बढ़ते जा रहा है। अब ग्रास को सिर्फ खाने वाले ग्रासहोपर नहीं होते, उसको कोई और लोग भी खाते हैं। ग्रासहोपर को खाने वाले सिर्फ फ्रॉग्स नहीं होते, कुछ और भी खाते हैं। फ्रॉग्स को खाने वाले सिर्फ स्नेक्स नहीं होते, कुछ और लोग भी फ्रॉग्स खाते हैं। सो ये अगर लिंक में जोड़ दूँगा तो ये पूरा एक कॉम्प्लेक्स बन जाएगा जिसे हम फूड वेब कहेंगे। सो एक एक लेवल पे ही जब डिस्ट्रीब्यूशन हो जाएँगे, बहुत सारे कंज्यूमर्स और बहुत सारे प्राइम कंज्यूमर्स आएँगे और बहुत सारे डिवीजन हो जाएँगे, एक जन को खाने वाले, एक जन का खाने वाले बहुत लोग हैं, वैसा जब हो जाएगा और वो पूरा जब चेन, बहुत सारे फूड चेन्स को हम जोड़ देंगे तो वो बन जाता है फूड वेब। ओके, सो ये आपको इमेज में दिया है फूड चेन। तो फूड चेन फूड वेब क्या होता है? Okay, let's start the chapter ecosystem a review. Ecosystem is formed by biotic and abiotic factors and their interaction with each other. So biotic यानी कि लिविंग चीजें जितनी भी है, अबायोटिक यानी जितनी भी नॉन लिविंग चीजें हैं, इनके इंटरैक्शन, इनका इंटरैक्शन मतलब क्या? मतलब सनलाइट नहीं होगी तो लिविंग चीज, नॉन लिविंग चीज सनलाइट, अबायोटिक फैक्टर सनलाइट इंटरैक्ट नहीं करेगा प्लांट्स और ट्रीज के साथ, बायोटिक फैक्टर्स के साथ, तो प्लांट ग्रो नहीं होंगे, राइट? सो ये इंटरैक्शन की बात कर रहे हो। Each factor plays very important role in the ecosystem. इसमें हर एक का इंपॉर्टेंट रोल है। Producers like plants are important. तो सबसे पहले मैंने आपको कहा प्रोड्यूसर्स हो गए, फिर उनको खाने वाले सबसे पहले प्लांट्स को जो खाते हैं हार्बीवरस, हार्बीवरस यानी कि प्लांट्स, प्लांट्स डाइट खाने वाले, like deer, goats, sheep, cattle, horses, camels, तो ये सारे हार्बीवरस हो गए, ये सारे डिपेंड होते हैं प्लांट्स एंड ट्रीज के ऊपर। Feeding upon producers are also important, तो ये लोग सारे प्रोड्यूसर्स के ऊपर डिपेंड होते हैं। प्रेडेटर्स, प्रेडेटर्स यानी कि जो हमारे प्राइमरी कंज्यूमर है, यानी डियर, गोट, शीप, इनको खाने वाले, इनके ऊपर डिपेंड होने वाले, ये लोग ग्रास नहीं खा सकते हैं, यानी लायन टाइगर वाले जितने भी, अ, वाइल्ड एनिमल्स हो जाते हैं वो हमारे प्रेडेटर्स कहे जाते हैं। Predators like lion and tiger which prevent the overpopulation of herbivorous. तो हार्बीवरस की तादाद ना बढ़ जाए तो उनको बैलेंस करने के लिए मालिक ने लायन टाइगर को बनाया, are also equally important. A question may arise in your mind that whether the caterpillars found in nature, organisms present in filthy places, termites, insects present in dung are really useful. तो आपके दिमाग में आएगा सर चलो सर ये सब तो बात समझ में आ गई हमको कि सर लायन टाइगर इंपॉर्टेंट है, डियर इंपॉर्टेंट है, ग्रास इंपॉर्टेंट, लेकिन एक कैटरपिलर, एक माइक्रो ऑर्गेनिज्म, ये, ये सब गंदगी, जितनी गंदगी में जितने इंसेक्ट छोटे-छोटे, वो क्या जरूरी है? तो yes, every organism, every each and जितनी भी लिविंग चीजें हैं वो सब कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ ENVIRONMENT में उनका योगदान होता है, उनका कुछ ना कुछ रोल होता है निभाने को। They are responsible for cleaning the environment. तो डिकम्पोजर्स, इन्हें डिकम्पोजर्स भी कहा जाता है, बैक्टीरियाज एंड इंसेक्ट्स एंड अलग-अलग। ये लोग मरी हुई चीजों पे अपना खाना उनका वो होता है। जस्ट इमेजिन कि अगर जंगलों में जब शेर एक शिकार करता है तो वो सारी चीज तो नहीं खा लेता है, राइट? या लेट्स से चलो कोई नेचुरली मर जाता है, लेट्स से लायन ही नेचुरली मर गया, तो उसको वो मरा हुआ उधर ही पड़ा रहेगा, तो वो कैसा गंदगी हो जाएगी पूरे जंगल में अगर उसे कुछ खत्म करने वाली चीज नहीं होगी। इसलिए हमारे अंदर बैक्टीरियाज और हमारे अंदर अलग-अलग जैसे ही मरती है, डेड बॉडी होती है, वही बैक्टीरियाज हमें खाने लग जाते हैं एंड वही कीड़े मकोड़ों में लाइक यू नो इवॉल्व होते हैं और वही हमारी बॉडी को खाने लगते हैं। फिर मक्खियां आने लगती हैं, फिर वल्चर्स मैक्सिमम चीज खा जाते हैं। वल्चर्स मरी हुई चीजें ही खाते हैं, वो आपका शिकार नहीं करेंगे, वो लिविंग चीज पे, लिविंग चीज पे हमला नहीं करेंगे, वो मर, मर जाएगा तो ही हमला करेंगे। वैसे ही क्रोज, हमारे लोकल एरिया की बात करूँ, वल्चर्स तो आपको देखने नहीं मिलेंगे लोकल में, बट क्रोज की अगर बात करूँ तो कौवे जो होते हैं हमारा ENVIRONMENT क्लीन रखते हैं। जितने भी आसपास मर, चूहे मर जाते हैं तो चूहे को उठाने वाला बीएमसी वाला तो आके उठा के नहीं जाता, तो उसको कौन गायब कर लेता, उतनी गंदगी वहां से कैसे हट गई, तो कौवे आके उसको खा के चला गया, उसको लेके चला गया। तो ये बैलेंस बहुत जरूरी है, ये बैलेंस ENVIRONMENT का ये पूरा सिस्टम ही है जिसको ये सब मेंटेन करते हैं, उसी के बारे में हम देखेंगे। It means that our existence is due to this factors present around us. तो ये कहता है कि इसी ये सारी चीजों के वजह से ही हम मौजूद हैं, ये सारी चीजें नहीं होती तो हम नहीं मौजूद होते। Hence we should care for this factors. इसीलिए हमें इन फैक्टर्स का ध्यान रखना चाहिए। डिस्कस जीवो जीवास्य जीवनम, तो इसका मीनिंग क्या होता है? इसका मतलब हर एक ऑर्गेनिज्म, हर एक लिविंग थिंग किसी और का खाना होता है, उसका सिंपल सा ये मीनिंग है। सो आप ये लॉजिक जरा ये सोचिए आप भी कि हर कोई किसी और को खा रहा है, हर कोई किसी और का खाना बन रहा है। अब आप कहेंगे सर ह्यूमंस को कौन खाता है? तो ह्यूमंस को डायरेक्ट तो कोई नहीं खाता, लेकिन अगर एनिमल्स को छोड़ दिया जाए जंगल में तो एनिमल्स हमें खा जाएंगे, सीधी सी बात है, राइट? या अ, अ, जब हम बेसिकली मर जाते तो हमारी बॉडी को डिकम्पोज करने वाले बैक्टीरियाज ही है, राइट? सो पूरा सब कुछ एक दूसरे से जुड़ा हुआ है, हर एक ऑर्गेनिज्म को कोई और खाता है। What are the different trophic levels in food chain? तो ट्रॉपिक लेवल्स ये, uh, and what is energy pyramid? तो ये आप पढ़ चुके हो पहले भी, एट्थ uh, नाइन्थ में हमने देखा था, अगर आपको याद होगा एनर्जी पिरामिड। मैं एक रफली यहाँ पे बना रहा हूँ और बाद में फिर ये इमेज आप देख सकते हो।
सो ये जो पिरामिड बनता है, एनर्जी पिरामिड, यानी कि सबसे नीचे होते हैं कि, अ, जो प्रोड्यूसर्स हैं, बेसिकली प्रोड्यूसर्स यानी जो खुद अपना खाना बनाते हैं, तो प्लांट्स वगैरह आ जाते हैं इस लेवल में, इस लेवल में प्लांट्स, ट्रीज वो सब आ जाता है। फिर इनको पहला जो खाने वाले आते हैं यानी फर्स्ट प्राइमरी, प्राइमरी कंज्यूमर्स जिसे हम कहेंगे प्राइमरी कंज्यूमर्स। फिर सेकेंडरी कंज्यूमर्स होते हैं, यानी जो डिपेंड करते हैं प्राइमरी के ऊपर, प्राइमरी नहीं होता तो इनकी प्रॉब्लम हो जाती थी, लायन टाइगर वगैरह आ जाते हैं, और एकदम लास्ट, अ, अ, टर्शरी वाले आ जाते हैं, सेकेंडरी या टर्शरी। सो ये एक energy, energy pyramid, energy pyramid भी उसे कहते हैं, यानी कि मैक्सिमम एनर्जी लोअर लेवल में थी, ऊपर गए तो एनर्जी थोड़ी सी ENVIRONMENT में रिलीज हो जाती है और थोड़ा सा जो ऑर्गेनिज्म ने खाया उसमें चली जाती है। फिर थर्ड लेवल पे, अ, और एनर्जी थोड़ी सी कम हो जाती है, ENVIRONMENT में रिलीज हो जाती है और जिसने भी खाया उसमें चली जाती है। तो ये धीरे-धीरे ऊपर जाते जाते एनर्जी कम होते जाती है, ऐसा वो बताने की कोशिश कर रहे हैं। और ये ईच लेवल, ये जो है ईच लेवल, ये फर्स्ट लेवल, ये सेकंड, ये थर्ड, ये फोर्थ, इसे ट्रॉपिक, ट्रॉपिकल लेवल्स कहे जाते हैं, ट्रॉपिक लेवल कहे जाते हैं of the food chain. Okay, so ऊपर जो हमने फूड चेन देखा तो वहाँ पे अगर ग्रास प्रोड्यूसर्स है, ग्रास ऊपर प्राइमरी हो जाएगा, फ्रॉग सेकेंडरी हो जाएँगे, स्नेक्स, ईगल टर्शरी में चले जाएँगे, ऐसा। सो, ये पूरा energy pyramid and food chain. Okay, so ये सब आप थोड़ा एट्थ नाइन्थ में देख चुके हो, ये इमेज भी आप देख सकते हो, एनर्जी पिरामिड बता रहा है एंड फूड चेन बता रहा है ये। अब नेक्स्ट पढ़ते हैं, a bird building nest on a tree feed upon the fishes in nearby pond, whether this bird is a part of both, that is tree as well as the pond ecosystems. तो यस, सीधी सी बात है, यस, बोथ, दोनों का हिस्सा है बर्ड। तो हमने अब भी बात किया कि interactions of the biotic and abiotic factors and अलग-अलग तरह के ECOSYSTEMS होते हैं। वाटर, uh, वाटर ECOSYSTEM एक अलग हो जाता है, uh, ओके, सो एंड एक, uh, जंगल का ECOSYSTEM अलग हो जाता है। तो हर, हर क्लाइमेट, क्लाइमेटिक कंडीशंस के हिसाब से, uh, अलग-अलग जोन, अलग-अलग रीजन के हिसाब से ECOSYSTEM अलग तरह के होते हैं। सो, यहाँ पर हमको कह रहे हैं कि बर्ड, अ, रहता तो झाड़ पे है, पर खाता वो, उसका खाना डिपेंड करता है पानी, अ, पॉन्ड जो उसका वहाँ पे है, पानी वहाँ पे, पानी में जीव फिशेस जो है उसके ऊपर डिपेंड करता है। तो ये कौन से बर्ड कौन से हिस्से में जाएगा, ट्रीज वाले ECOSYSTEM में चला जाएगा कि पॉन्ड वाले, तो वो दोनों का हिस्सा माना जाएगा। ओके, ये एक, अ, फ्लो चार्ट आपको दिया था बनाने को, ये थोड़ा सा यहाँ पे मिस्टेक्स है फ्लो चार्ट में, थोड़ा सा मिस्टेक यानी कि कॉलम्स बरोबर नहीं है, बट, अ, अ, ये एक रफली मैं आपको ये इमेज भी आप देख सकते हो कि ecosystem biotic and abiotic factors में ब्रेकडाउन होते हैं। अबायोटिक यानी कि नॉन लिविंग चीजें, नॉन लिविंग चीजें फिर से दो चीजों में डिवाइड होती है, physical factors and chemical factors. Physical factors and chemical factors. Physical factors में अपना air, water, vapour, mineral, soil, sunlight सब कुछ आता है।
केमिकल फैक्टर्स में हमारे जितने भी केमिकल यानी कि हाइड्रोजन, नाइट्रोजन, ये सारी चीज एयर में क्या है वो सारे चीजें कंपोनेंट्स ऑफ एयर आ जाएंगे केमिकल फैक्टर में। वाटर किस चीज का बना है वो सारे फैक्टर्स आ जाएंगे केमिकल, केमिकल पार्ट में। तो सॉइल किस चीज का बना है, मिनरल्स ऑफ सॉइल, वो सारी चीज आ जाएगी केमिकल फैक्टर में। तो ये यहां पर आपको समझना है chemical factors. Chemical factors again divide होते हैं inorganic substance and organic substance में। ऑर्गेनिक सब्सटेंस जो हमारे बॉडी में हमको हेल्पफुल होते हैं, प्रोटीन्स, कार्बोहाइड्रेट्स, फैट्स जो हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, एंड इनऑर्गेनिक यानी कि हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, जितने भी हमारे एलिमेंट्स हैं वो सारे एक तरह से इनऑर्गेनिक, अ, सब्सटेंस में चले जाते हैं। ओके, सो ये चीजें, अ, समझनी है। दूसरी तरफ हमारे यहाँ पे बायोटिक फैक्टर्स में ऑटोट्रॉपिक एंड हेटेरोट्रॉपिक होता है। ऑटोट्रॉपिक्स यानी कि खुद अपना खाना बनाने वाले, सिंपली उसे प्रोड्यूसर भी कहा जाता है। हेटेरोट्रॉपिक्स यानी दूसरों पे जो डिपेंड होते हैं खाने के लिए। ओके, सो हेटेरोट्रॉपिक्स, हेटेरोट्रॉपिक्स में फिर अगेन डिवीजन होता है। एनिमल्स, एनिमल्स एक्चुअली यहाँ पे कंज्यूमर होता है। कंज्यूमर दो तरह के होते हैं, एनिमल्स एंड डिकम्पोजर्स। ऐसा इसका एक्चुअली फिलअप होना चाहिए, बट यहाँ पे आपको बुक में रॉन्ग दिया है, इसलिए मैंने एक ये इमेज बाजू में लगा के रखा है। ओके, प्रोड्यूसर्स कौन है? प्लांट्स प्रोड्यूसर्स है। कंज्यूमर्स कौन है? एनिमल्स कंज्यूमर्स है। डिकम्पोजर्स, अ, अलग-अलग बैक्टीरियाज जो होते हैं वो डिकम्पोजर्स का काम करते हैं। एनिमल्स फिर अगेन हमने जैसे देखा प्राइमरी कंज्यूमर्स जो सबसे पहले प्लांट को खाने वाला, सेकेंडरी कंज्यूमर जो उस प्राइमरी को खाने वाला, सेकेंडरी को जो खाता है वो टर्शरी कंज्यूमर कहा जाता है। इसके अलावा भी एक होता है ओमनी, यानी कि ओमनी, अ, अ, ओमनीवरस जो होते हैं वो प्लांट्स भी खाते हैं एंड एनिमल्स पे भी डिपेंड करते हैं। तो वो एक यहाँ पे सेक्शन मिसिंग है, तो ये थोड़ा सा रॉन्ग चार्ट था आपके बुक में, इसलिए मैंने ये अलग से एक इमेज आपको दिखाया। Let's read ahead. Paddy is cultivated on large scale in various states of South India. Now paddy आपको पता होना चाहिए, हम ज्योग्राफी में पढ़ चुके हैं अलग-अलग। पैडी यानी क्या होता है? राइस। तो पैडी जो है कल्टीवेट किया जाता है साउथ इंडिया में बहुत जगह पे। Paddy fields are frequently attacked by grasshoppers. तो वो ग्रासहॉपर्स का खाना है, वो अटैक करते हैं उसके ऊपर। Similarly frogs are also present in large number in mud of paddy fields. Now आपको पता होगा कि राइस के लिए पानी बहुत चाहिए होता है एंड इसलिए उसका जो फील्ड होता है बहुत ही मडी फील्ड होता है, तो वहां पर मौजूद होते हैं फ्रॉग्स। और इन जनरल भी जो, जो हमारा एग्रीकल्चर में हम जब you know जो फील्ड होता है उसमें फ्रॉग्स मौजूद ही होते हैं। Okay, right. So to feed upon grasshoppers and snakes are also present therein to feed upon their favorite food, that is frogs. And उसी ग्रास में, उसी जो फील्ड है उसमें उसके अंदर स्नेक्स भी मौजूद होते हैं, राइट। तो ये एक पूरा चेन अगेन उन्होंने बताया हुआ है। However, if frog population declines all of a sudden, अगर समझो फ्रॉग का पॉपुलेशन कम हो जाता है बहुत ज्यादा, what will be the effect on paddy crop? तो जरा सोचिए, एकदम सिंपल सा आंसर है। फ्रॉग्स अगर नहीं है, फ्रॉग्स किसको खा रहे थे? ग्रासहोपर्स को खा रहे थे। स्नेक ग्रासहोपर को खा सकता है क्या? नहीं खा सकता, या शायद खा सकता है बट शायद ना खाए, जितने हैं उतने ना खा पाए, राइट? सो फ्रॉग्स जो ग्रासहोपर को खा के उनकी पॉपुलेशन कंट्रोल कर रहे थे और हमारे पैडी फील्ड को बचा रहे थे, फ्रॉग्स हमारे फ्रेंड हो गए, राइट, क्योंकि वो ग्रासहोपर को खा रहे थे। सो पैडी फील्ड जो बचा रहे थे वो अब नहीं बचेंगे, क्योंकि ग्रासहोपर्स की क्वांटिटी बढ़ जाएगी, उनका पॉपुलेशन एक्सप्लोड हो जाएगा और वो सारे के सारे पैडी फील्ड बर्बाद कर देंगे। तो सबसे पहला इफेक्ट ये हो जाएगा कि पैडी क्रॉप पूरा का पूरा खराब, बर्बाद हो जाएगा। Number of which consumer will decline and which will increase. तो एकदम सिंपल, ग्रासहोपर्स अब भी मैंने कहा ग्रासहोपर्स बढ़ जाएँगे, है ना, ग्रासहोपर्स बढ़ जाएँगे। दूसरी तरफ स्नेक के साथ क्या होगा जरा सोचो। स्नेक्स, let's say snakes के पास दूसरा कुछ खाने को नहीं था, फ्रॉग्स ही थे खाने को, और फ्रॉग्स अब नहीं रहे, कम रहे, बहुत कम हो गए। तो स्नेक्स का क्या होगा? सीधी सी बात है, धीरे धीरे वो भी मर जाएँगे, क्योंकि उनके पास जिंदा रहने के लिए खाना यानी फ्रॉग्स ही नहीं है, तो वो मर जाएँगे, तो डिक्लाइन हो जाएगा। तो फ्रॉग्स एक तरफ डिक्लाइन हो रहे थे तो उससे स्नेक्स, उसके पीछे का चेन डिक्लाइन हो जाएगा और आगे का चेन बढ़ जाएगा। तो ये लॉजिक समझना है कि चेन में कौन आगे था कौन पीछे था, बीच का कोई एक कड़ी निकल गया तो पीछे वाली सारी चेन टूट जाएगी और आगे वाला बढ़ जाएगा। ओके, सो यहाँ पर, अ, पैडी फील्ड बर्बाद हो जाएगी बिकॉज ग्रासहोपर्स ने उसे खाना चालू कर दिया, ग्रासहोपर्स की, अ, स-, अ, क्वांटिटी बढ़ जाएगी एंड, अ, फ्रॉग्स तो कम ही हो रहे थे एंड स्नेक्स कम हो जाएंगे। What will be the overall effect on that ecosystem? तो ECOSYSTEM पूरा अनबैलेंस्ड हो गया, ये, ये ECOSYSTEM अनबैलेंस्ड हो गया पूरा। अ, इतनी सारी, अ, यू नो प्रॉब्लम्स क्रिएट हो गई। पैडी फील्ड हमारे, पैडी फील्ड पे कौन डिपेंड होता है? हम डिपेंड होते हैं, राइस हमें खाना है, तो हम पूरा हमारा चेन अफेक्ट हो जाएगा, अ, राइस की प्रोडक्शन उस साल कम हो जाएगी, तो ये पूरा ओवरऑल इफेक्ट हो जाएगा। तो ये बहुत ही लाइक जरूरी है कि मेंटेन रहे हर चीज, फ्रॉग्स भी नहीं कम होने चाहिए, अ, अ, स्नेक्स भी नहीं कम होने चाहिए, ग्रासहोपर्स भी, अ, कम नहीं होने चाहिए, ज्यादा नहीं होने चाहिए, तो ये सब कुछ बैलेंस्ड रहना चाहिए। What is environment, what includes in the environment? तो एकदम सिंपल, ENVIRONMENT क्या होता है, ENVIRONMENT के बारे में आपको मैंने स्टार्टिंग में इंट्रोडक्शन दिया, तो यही आंसर इन्होंने दिया। Let's just read it. Environment is a broad concept, एक ब्रॉड कॉन्सेप्ट है, यानी कि बहुत बहुत कुछ इंक्लूड हो जाता है इसके अंदर। सारे, सारे हमारे जितने भी फैक्टर्स हैं, फिजिकल, केमिकल, बायोलॉजिकल फैक्टर्स, ये सारे अंदर आ गए। मतलब ऊपर जितना, जितने इकोसिस्टम्स हैं, हमने देखे अलग-अलग टाइप ऑफ ECOSYSTEM है, राइट? तो अलग-अलग टाइप ऑफ ECOSYSTEM सब कुछ मिला के हम एट अ टाइम एक पर्टिकुलर जगह पे बात करूंगा इनटू माई सराउंडिंग, तो वो मेरा ENVIRONMENT हो जाएगा। Okay, physical, chemical, biological factors affecting the living organisms. अब यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज क्या है, ENVIRONMENT को डिफाइन करने के लिए हम लिविंग ऑर्गेनिज्म पे ज्यादा ध्यान देते हैं। तो लिविंग ऑर्गेनिज्म को जो अफेक्ट करेगा, जैसे कि फॉर एग्जांपल कोल्ड रीजन में, अ, अलग तरीके का पूरा क्लाइमेट और सब कुछ physical conditions and बायोलॉजिकल फैक्टर्स की वजह से वहाँ पे अलग तरह के जानवर आपको मिलेंगे। तो वहाँ पे पोलार बेयर आपको नॉर्मल मुंबई में देखने नहीं मिलेगा, पोलार बेयर आपको अंटार्कटिका या वहीं कोल्ड रीजन जो होता है, तुंद्रा रीजन जिसे कहते हैं, वहीं पे आपको देखने मिलेगा, राइट। सो ये ENVIRONMENT का असर जो है उसमें हम देखने लिविंग ऑर्गेनिज्म पे क्या-क्या असर होता है, तो वो जितना कलेक्टिव टर्म उसे कहते हैं उसे ENVIRONMENT कहा जाता है। In any way possible is collectively called environment. In short, environment is the condition in surrounding. तो हमारे आसपास की जो कंडीशन है उसे ENVIRONMENT कहा जाता है। It includes many biotic, abiotic, natural, artificial factors. इसके अंदर biotic, abiotic, natural, artificial factors भी इंक्लूड हो जाते हैं। आर्टिफिशियल फैक्टर्स यानी कि जो मैनमेड फैक्टर्स है एक तरह से उसे आर्टिफिशियल फैक्टर्स कहते हैं। There are two main types of environment. One is natural environment, other is artificial environment. तो अभी एट प्रेजेंट अगर बात करूँ तो I am surrounded by artificial environment. ये जितनी भी चीजें आसपास मेरे है, बिल्डिंग, अ, बोलो या, या you know bed, PC, mobile या जो भी, जो भी मेरे आसपास अभी फिलहाल है वो नेचुरल कम है, आर्टिफिशियल ज्यादा, मैन मेड ज्यादा है। तो this is at this moment I am in a artificial environment. Okay. Natural environment consist of air, atmosphere, water, land, living organisms. तो कॉमन सेंस है नेचुरल यानी जो भगवान ने बनाई चीजें वो सारी नेचुरल ENVIRONMENT हो गई। तो अगर समझो मैं जंगल में बैठा होता अभी फिलहाल तो मैं नेचुरल ENVIRONMENT में होता अभी, वाटर, एयर, लैंड के आसपास पूरा। Continuous interaction, continuous interaction, continuous interaction occur between biotic and abiotic factors. Their interaction are very important. तो ये हम स्टार्टिंग से देख रहे हैं कि इनके बीच में कुछ ना कुछ संबंध चल रहा है, कुछ ना कुछ लेन देन चल रहा है, ओके, एक दूसरे पे डिपेंड है और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत जरूरी है। Artificial environment is also affecting the natural environment directly और इनडायरेक्टली। अब कह रहे हैं कि ये जो मैन मेड, uh, ENVIRONMENT है, आर्टिफिशियल ENVIRONMENT है, वो नेचुरल ENVIRONMENT को अफेक्ट कर रहा है। तो आप कहेंगे कि सर कैसे? अब सिंपल बात कर रहा हूँ, इमेजिन करो मेरा डीजे पार्टी कर रहा हूँ, डीजे पार्टी कर रहा हूँ, म्यूजिक बजा रहा हूँ, डीजे का स्पीकर वगैरह सब कुछ आर्टिफिशियल ENVIRONMENT क्रिएट कर रहा है, उसकी वजह से साउंड पोल्यूशन, नॉइस पोल्यूशन हो रहा है, जिससे नेचुरल ENVIRONMENT में हम लोग बाधा डाल रहे हैं। You know pollution एक तरह का बाधा हो गया। सेम कार, कार का एग्जांपल ले लो, car is a man made thing, it is a man made factor, man made environment का हिस्सा हो जाएगा वो। वो पोल्यूशन जब करता है तो वो नेचुरल ENVIRONMENT को खराब कर रहा है, एयर खराब कर रहा है वो, ओके। सो ये चीज जो है वो कह रहे हैं कि डायरेक्टली या तो इनडायरेक्टली। इनडायरेक्टली क्या हो जाएगा? इनडायरेक्टली मोस्टली वो है जो हम एक्चुअली हमारे प्रोग्रेस के लिए जरूरी है, लेकिन वो हमारे आड़े आ रही है। फॉर एग्जाम्पल जितनी भी इलेक्ट्रॉनिक चीजें हैं, इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट एक नया तरह का वेस्ट मौजूद हो चुका है। पहले के नॉर्मल वेस्ट तो होते ही थे, लेकिन अब इलेक्ट्रॉनिकल वेस्ट यानी कि जितने आपके पुराने सेलफोन, पुरानी बैटरीज जो काम नहीं आती, ये सारी चीजें एक होल्ड ऑन होते जा रही है, जितने पुराने पीसीज थे, या अभी तो देख रहे होंगे कि हर एक तरह का फ्लैट पीसीज ही आते हैं, पहले पीसी का शेप अलग होता था, तो वो सारे डब्बे कहाँ गए? तो वो तो मतलब कहीं ना कहीं वो वेस्ट की तरह पड़े हैं। तो ये सारे हमारे ENVIRONMENT को, नेचुरल ENVIRONMENT को अफेक्ट कर रहे हैं। Basically, environment consists of two basic factors, biotic factors, abiotic factors. The science that deals with the study of interaction between biotic and abiotic factors of the environment is called ecology. तो ECOLOGY मतलब कोई आपको कहेगा कि भाई क्या पढ़ते हो, तो वो कहेगा आई स्टडी ECOLOGY. तो ECOLOGY क्या होता है, ECOLOGY सब्जेक्ट क्या होता है? तो ECOLOGY यही चीज पढ़ता है कि बायोटिक एंड अबायोटिक का क्या इंटरेक्शन है, उनके बारे में क्या, कोई बढ़ने से क्या फर्क पड़ रहा है, कोई कम होने से क्या फर्क पड़ रहा है, ये सब जो स्टडी है that is called ecology. Basic functional unit used to study ecology is called ecosystem. तो आप कहेंगे कि ये पढ़ने कहाँ, उसके लिए हम किस चीज को पढ़ेंगे, तो उसके लिए हम इकोसिस्टम्स को पढ़ेंगे। तो बेसिक यूनिट जो पढ़ने के लिए हम ECOLOGY पढ़ते हैं कहाँ पे, तो एक सिंपल सा एक, एक एरिया ले लो, पॉन्ड जैसा, जैसे आप इमेज भी देख सकते हो, पॉन्ड, और यहाँ पे सब कुछ है। पॉन्ड के आसपास आपको एनिमल्स मिलेंगे, इंसेक्ट्स मिलेंगे, ट्रीज मिलेंगे, एयर तो अवेलेबल है ही, सनलाइट अवेलेबल है ही। तो ये सब कुछ फैक्टर्स बायोटिक अबायोटिक यहाँ पे मैं सब कुछ स्टडी कर सकता हूँ। तो ये एक ECOSYSTEM हो गया जिसको मैं जब स्टडी करूंगा तो उस स्टडी को मैं कहूंगा ecology. Environment consist of many ecosystems. तो ये बात भी हम स्टार्टिंग से मैं बोल रहा हूँ कि ECOSYSTEM बहुत अलग-अलग तरह के होते हैं। We have studied some ecosystems in earlier classes. A small pond is an ecosystem. तो एक स्मॉल पॉन्ड एक पूरा एक अलग ECOSYSTEM हो गया। Whereas the earth is also a large ecosystem. और अगर पूरे अर्थ को देखा जाए तो वो भी एक पूरा ECOSYSTEM है। In brief, biotic and abiotic factors occupying a definite geographical area and their interaction with collectively constitute the ecosystem. तो अब कह रहे हैं कि अगर एक, अ, शॉर्ट में बताना है कि ECOSYSTEM को फिर कैसे डिफाइन करें हम, तो बायोटिक अबायोटिक फैक्टर्स जितना एक स-, एक ऑक्यूपाई करते, एक ज्योग्राफिकल एरिया को ऑक्यूपाई करते और उनके बीच में जो इंटरैक्शंस होते हैं उसको हम ECOSYSTEM टर्म दे सकते हैं। नाउ अलग-अलग साइकिल्स जो ऑपरेट होते हैं, आप ये लास्ट ईयर ही पढ़ चुके हो, oxygen cycle, water cycle. Water cycle बचपन से ही पढ़ रहे हो, वाटर साइकिल क्या होता है, carbon cycle, nitrogen cycle, oxygen cycle, ये अलग-अलग साइकिल्स के बारे में आप नाइन्थ स्टैंडर्ड में ही पढ़ चुके हो। ओके, सो एक सिंपल अगर बात करें तो let's, uh, let's take, uh, oxygen cycle की एक, uh, क्विक रिवीजन आपको करा देता हूँ। ऑक्सीजन साइकिल में क्या होता है कि हम, हमने ऑक्सीजन लिया, हमने कार्बन डाइऑक्साइड ये किया, ये कार्बन साइकिल में, अ, मेरा योगदान चला गया। ऑक्सीजन मुझे कहाँ से मिला? ट्रीज से मुझे मिला। ट्रीज को, ट्रीज ने क्या किया, कार्बन डाइऑक्साइड लिया, तो वो भी कार्बन साइकिल का हिस्सा हो गया और उसने रिटर्न में ऑक्सीजन दिया। तो ये एक सिंपल सा मैंने आपको एक दो बाई दो का फैक्टर का बताया कि ऑक्सीजन साइकिल और कार्बन साइकिल क्या होता है। ये होता है एक पूरा बड़ा सा और डिटेल में है जो आप नाइन्थ में पढ़ चुके हो, तो वो आपको मतलब लाइक पता होना चाहिए। Environmental balance is also maintained due to various food chains of ecosystem.
तो ये बात भी हम कब से कर रहे हैं कि इस सारी चीज से फूड चेन, ECOSYSTEM, इससे क्या हो रहा है, एनवायरमेंटल बैलेंस हो रहा है। Human existence is totally impossible without the existence of nature. Hence, it is basic responsibility of human being to preserve the nature without disturbing its balance. तो आप कह रहे हैं कि ह्यूमन स्टार्टिंग से एकदम मतलब पूरा चैप्टर में एक ही बात घुमा घुमा के कर रहे हैं और कुछ नहीं। हमने ऑलरेडी ये बात कर ली कि ENVIRONMENT जो है, नेचर जो है, उसी के वजह से हम हैं, हम भी उसका हिस्सा है, तो हमें इन फैक्टर्स का ध्यान रखना है। अगर हम इसे प्रिजर्व, हम इसे ध्यान नहीं रखेंगे, इसका बैलेंस डिस्टर्ब कर देंगे तो हमें प्रॉब्लम हो जाएगी। It is said that we have got this earth planet on lease. हमें ये किराए पे मिला हुआ चीज है from our future generation. Future generation ने हमें किराए पे दिया है, मतलब हमें ध्यान से यूज करना है क्योंकि हमें कल उठ के उन्हें ही दे देना है वापस से। ओके, फ्यूचर जनरेशन को ये सौंप के जाना है हमें। Not as an ancestral property, ये हमारी बाप दादाओं की जायदाद नहीं है जिसको हम बर्बाद करते चले आ रहे हैं। फ्रॉम आवर एंसेस्टर, जो हमारे एंसेस्टर्स हो चुके हैं, पूर्वज हो चुके हैं। Hence we should not forget to conserve it for ourselves and for future generation. इसीलिए हमें हमारे खुद के लिए और फ्यूचर जनरेशन के लिए इसे कंजर्व करना चाहिए। सो ENVIRONMENTAL CONSERVATION, ये भी टॉपिक आप लास्ट दो साल तीन साल से पढ़ते आ रहे हो कि यही बात है। CONSERVATION क्या होता है? CONSERVATION यानी कंजर्व करना। कंजर्व क्या होता है? कंजर्व यानी बचाना, उसको प्रोटेक्ट करना, प्रिजर्व करना, उसको संभाल के रखना। So that's called CONSERVATION. What are the factors affecting environment? तो अब फैक्टर्स क्या अफेक्ट करते हैं ENVIRONMENT को? तो natural factors and man-made factors affect करते हैं। अफेक्ट करना यानी कि ENVIRONMENT को किसी तरह से उसका बैलेंस बिगाड़ने का काम करना। फॉर एग्जाम्पल नेचुरल फैक्टर्स में एक आपको दिया अर्थक्वेक। अगर अर्थक्वेक हो जाता है तो कितना कुछ चेंज हो जाता है, बैलेंस बिगड़ जाता है। मैन मेड फैक्टर्स की बात करें तो डिफॉरेस्टेशन, जो हम झाड़ काटते जा रहे हैं, जो हम you know for development process हम लोग जो रूरल एरिया के झाड़ कट करते, वहां पे बिल्डिंग्स बना देते या कोई फैक्ट्रीज लगा देते, तो ये सब मैन मेड फैक्टर्स की वजह से ENVIRONMENT को असर पड़ता है। Okay, what will happen if the number of consumers in environment goes on increasing gradually? तो क्या होगा, क्या होगा? सिंपल सी बात है, ऊपर ही हमने देखा कि अगर कोई भी एक नंबर ऑफ कंज्यूमर बढ़ जाता है तो पूरा चेन खराब हो जाता है, राइट? तो ये चीज ENVIRONMENT के लिए बुरी होगी। What will be the effect of industry established on river bank on the river ecosystem? तो river ecosystem खराब होते जाएगा धीरे धीरे, वहां के फिशेस मर जाएंगे, वहां के, वहां पे गंदगी बढ़ जाएगी, वहां पे you know आसपास के एनिमल्स को प्रॉब्लम हो सकती है, वहां पे ह्यूमन सेटलमेंट को प्रॉब्लम हो सकती है। तो रिवर बैंक के आसपास अगर इंडस्ट्री अपना वेस्ट प्रोडक्ट उसमें डालेगी without processing it and without you know कुछ उसको अच्छी तरह से मेंटेन किए बिना, तो प्रॉब्लम हो जाएगी। When some natural factors of environment and some artificial polluted factors harm the environment, it creates imbalance between various factors of the environment and ultimately affects the existence of biotic factors. तो ये बात ही ऊपर ही उन्होंने जो क्वेश्चन किए थे वही एक तरह से आंसर पूरा उन्होंने दिया कि जब नेचुरल फैक्टर्स और आर्टिफिशियल फैक्टर्स की वजह से अफेक्ट होते हैं तो इम्बैलेंस क्रिएट होता है, और इम्बैलेंस से ओवरऑल लास्ट में अफेक्ट होने वाले बायोटिक फैक्टर्स ही है, यानी लिविंग चीज वालों को ही प्रॉब्लम होने वाली है। ओके, पानी, एयर, सनलाइट, इनको कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है, प्रॉब्लम हमको होने वाली है। ओके, बायोटिक फैक्टर्स को होने वाली है। महात्मा गांधी ने कहा था the earth is sufficient to satisfy everyone's everyone's need but not the greed. बहुत ही पावरफुल लाइन बोली है महात्मा गांधी जी ने, कहा है कि अर्थ पे इतनी सारी चीजें अवेलेबल है कि हम सबकी जरूरतें पूरी हो जाए। नीड यानी जरूरतें, लेकिन ग्रीड यानी मुझे और चाहिए, मुझे और चाहिए, जितना मैं खा ना सकूँ उससे ज्यादा ले लेके रखूँगा तो वो मेरी ग्रीड है, मेरी लालचपन है मेरा वो। तो ग्रीड को सेटिस्फाई करने की जगह यहाँ पे नहीं है। और लोग ग्रीडी है, लोगों को अगर लोग दो बाय दो के कमरे में you know अच्छे से वन बी एच के में भी रह सकते तो लोग बड़ा सा प्रॉपर्टी लेके खरीद के बैठे रहेंगे, उतना पूरा होल्ड करके रखेंगे, उतना एरिया होल्ड करके रखेंगे। लोग एक सिंपल से चीज से सेटिस्फाई, एक कार से सेटिस्फाई होंगे तो दो तीन चार पाँच कार लेके बैठ जाएँगे, और वो अगेन you know greed वो बता रहा है। सो नीड पूरी करने की अर्थ में सारी चीज अवेलेबल है, मालिक ने सारी चीजें दी है, लेकिन ग्रीड पूरी नहीं कर पा रहे हैं। At present, many environmental problems have been arisen due to effect of various natural and artificial factors on the earth. Environmental pollution is one of those major factors. उसमें से ही एक सबसे important factor है pollution. Generally, contamination of any material is its pollution. तो पोल्यूशन को कैसे डिफाइन करते हैं? किसी चीज में कंटामिनेशन, कंटामिनेशन यानी कोई तरह का मिलावट हो जाना, गंदगी जिससे हार्मफुल हो जाए कुछ चीज, वो पोल्यूशन कहा जाता है। Unnecessary and unacceptable change in the surrounding environment due to natural events और human activities is called environmental pollution. तो अगेन एक डेफिनेशन दिया एनवायरमेंटल पोल्यूशन का कि ह्यूमन एक्टिविटीज की वजह से या कोई नेचुरल इवेंट्स की वजह से हमारे आसपास अननेसेसरी, ये रिक्वायर्ड नहीं था, अनएक्सेप्टेबल, ये हमको चलेगा नहीं, वो चेंज आ जाए हमारे सराउंडिंग में तो उसे हम एनवायरमेंटल पोल्यूशन कहते हैं। अगेन उसको डिफाइन किया, that is direct और indirect change in physical, chemical, biological properties of air, water, soil which will be harmful to human and other living things, living beings in environment is environmental pollution. एक और एनवायरमेंटल पोल्यूशन का डेफिनेशन दिया है कि अगर डायरेक्ट या इनडायरेक्टली फिजिकल या केमिकल या बायोलॉजिकल चेंज आ जाना एयर, वाटर, सॉइल के अंदर, और वो ह्यूमंस को हार्मफुल होगा और दूसरे लिविंग को भी हार्मफुल होगा, लिविंग बींग्स को, तो उसे हम एनवायरमेंटल पोल्यूशन कहेंगे। Okay, so again direct indirect में क्या हो जाता है? डायरेक्ट यानी कि जो मैं डायरेक्ट लाइक मैंने थूक दिया, मैंने गंदगी कचरा बाहर फेंक दिया, तो ये डायरेक्ट मैंने अफेक्ट कर दिया एनवायरमेंट को। इनडायरेक्ट क्या हो गया? अब एक तरह से पीसी यूज करना इंपॉर्टेंट हो गया है, मोबाइल यूज करना इंपॉर्टेंट हो गया है, लेकिन इसके वजह से रेडिएशन, इसके वजह से क्लाइमेटिक चेंज, ये सारी असर हो रही है, इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट बढ़ रहा है, तो ये इनडायरेक्ट हमने अफेक्ट कर दिया उसको। Okay, so air, water, soil pollute होते जा रहा है, मेन जो हमारे फैक्टर्स है वो पॉल्यूट होते जा रहे हैं और हमारे लिए हार्मफुल होते जा रहे हैं और दूसरे के लिए भी, तो उसे हम एनवायरमेंटल पोल्यूशन कहेंगे।
Various reasons like uh, population explosion, fast industrialization, indiscriminate use of natural resources, deforestation, unplanned urbanization are responsible for environmental pollution. तो ये अलग-अलग फैक्टर्स उन्होंने बताया है। जो ऊपर क्वेश्चन पूछा था कि अलग-अलग फैक्टर्स बताइए, तो वही दिए उन्होंने फैक्टर्स अलग-अलग जिससे एनवायरमेंटल पोल्यूशन हो रहा है। ओके, पॉपुलेशन बढ़ते जा रहा है एक तरफ, फास्ट इंडस्ट्रियल इंडस्ट्रियलाइजेशन यानी कि इंडस्ट्रीज हम बनाते जा रहे हैं, फैक्ट्रीज अलग-अलग बनाते जा रहे हैं। Indiscriminate use of natural resources यानी कि सोच विचार के इस्तेमाल नहीं कर रहे नेचुरल रिसोर्सेज का, बे बेफाम एकदम ही बिना सोचे समझे नेचुरल रिसोर्सेज एक्सप्लॉइट कर रहे हैं। ये सब टॉपिक हम लोग ने ज्योग्राफी में भी कवर किया था, तो आपको थोड़ा आइडिया इसका पहले से होना चाहिए। Which are the types of pollution, तो आपको पता ही है air, water, soil are the basic main जो कैटेगरी है, oil, air, water, soil pollution. What do you mean by natural artificial pollution? तो जो नेचुरल तरीके से होता है, नेचुरल तरीके से होता है और वो नेचुरल उसका मीन्स हो गए, एंड जो आर्टिफिशियल होता है, सो आर्टिफिशियल और नेचुरल दो तरह के हमने देखने हैं। Let's see, let's read about that. Pollution is a broad concept, again it's a broad concept, बहुत बहुत वेरियस इसमें अलग-अलग फैक्टर्स अफेक्ट करते हैं। Various types of pollution like that of air, water, soil, sound, thermal, light pollution occur around us. तो ये अलग-अलग उन्होंने दिए हैं एग्जाम्पल्स। साउंड पोल्यूशन का भी एग्जाम्पल मैंने जो आपको बोला कि जो डीजे अगर हम बजाएँगे जोर जोर से, आपको पता होगा आप नवरात्रि वगैरह जो जो भी फंक्शन है दस बजे के बाद आप लाउड स्पीकर नहीं आ, ये कर सकते हो। ऐसा पहले नहीं था, जब मैं स्कूल टाइम पे था तो हम लोग लाइक बारह बारह दो दो एक एक बजे तक गरबा वगैरह चलते रहता, नवरात्रि चलते रहता था। लेकिन अभी स्ट्रिक्टली दस बजे बंदी हो जाता है, लास्ट डे खाली बारह बजे तक अलाउ रहता है। सो, ये जो चीज है साउंड पोल्यूशन को हमने मत दिमाग में रख के ये चीज हमने ये किया है। फिर धीरे धीरे दिवाली में भी अब फर्क आते जा रहा है। ये साल तो दिवाली बहुत ही मतलब ना के बराबर होने वाली है एकदम ही। लास्ट ईयर भी बहुत कम हुई थी दिवाली कंपैरेटिवली इतने सालों के हिसाब से। तो धीरे धीरे लोग भी रियलाइज कर रहे हैं कि ये बेवजह मतलब सेंस ही नहीं बनता ना, पैसे लिया हमने, पैसे से बॉम्ब खरीदा, वो फट फूट गया, आवाज हो रहा है उससे POLLUTION, एयर पोल्यूशन हो रहा है, साउंड पोल्यूशन हो रहा है, पैसे वेस्ट कर रहे हो तुम अलग। तो ये का ये लोगों को अब धीरे धीरे रियलाइज हो रहा है कि ये सब का सेंस नहीं है। तो ये धीरे धीरे अब कम होते जा रहा है, लोग अवेयर होते जा रहे हैं, लोग समझते जा रहे हैं, लेकिन स्टिल हम बहुत दूर है ये सबको एकदम परफेक्ट करने से। ओके, इमेजेस आप देख सकते हो थोड़े से एयर पोल्यूशन के दिए हैं। Fog and pollution in the city a problem. Fog नहीं लिखना चाहिए था एक्चुअली, इनको स्मॉग लिखना चाहिए था। फॉग अभी इन्होंने इसलिए बताया क्योंकि इनको नेचुरल नेचुरल ये बताना था इसीलिए। सो फॉग इज बेसिकली जो धुंध धुंधला, जो धुंधला धुंधला सा ये जो आ जाता है बिकॉज ऑफ क्लाइमेटिक कंडीशन। और स्मॉग एक और टर्म है, स्मॉग यहाँ पे आना चाहिए था बट आया नहीं, मैं लिखता हूँ smog. Smog is basically smog, That is smoke, यानी हमने, हमने जो पोल्यूशन किया स्मोक और जो नेचुरल है फॉग, उसको मिला के बनता है स्मॉग। तो ये एक बहुत बड़ा इशू हो चुका है आज की तारीख में, smog. Okay, so let's read ahead. Ultimate adverse effect of all this is, is on existence of all the living, uh, organisms, and out of these environmental conservation has become the need of hour. तो आप कह रहे हैं कि ये सब इतना हाई लेवल पे अब हो चुका है और हमारे लिए इतना तकलीफ, अ, देने वाली चीज हो चुकी कि आज की तारीख में सबसे इंपॉर्टेंट काम है environmental conservation. It is a need of our, मतलब बहुत जरूरी है अभी, मतलब एकदम सबको करना ही पड़ेगा ये। तो ये चीज यहाँ पे बात कर रहे हैं। We have studied air pollution, water pollution, soil pollution and in detail in earlier classes. तो आप पहले से ही बहुत जो आप पढ़ चुके हो air pollution, water pollution, soil pollution क्या है। ये चार्ट आपको एग्जाम में नहीं आने वाला है, बट मैं चाहूँगा कि आप ये खुद से जरूर कंप्लीट करने की कोशिश करिए कि वाटर पोल्यूशन में क्या-क्या चीजें अफेक्ट होती है, सॉइल पोल्यूशन में क्या-क्या चीजें अफेक्ट होती है, मिनरल्स ऑफ सॉइल अलग-अलग जो होते हैं वो अफेक्ट होते हैं, सोर्सेस क्या हो उनके, किसके वजह से होता है। तो एयर पोल्यूशन कार हो गया, इंडस्ट्रीज हो गई, सॉइल पोल्यूशन हमारे डिफॉरेस्टेशन कर दिया हमने, you know, या अननेसेसरी हमने वहाँ पे कोई एसिड रेन हो गया तो भी सॉइल पोल्यूशन होता है। तो नेचुरल एंड मैनमेड दोनों ही फैक्टर्स वगैरह लिख के आपको ये चार्ट कंप्लीट करना है। डू you know में रेडियो एक्टिव पॉल्यूशन की बात की है। Radio active pollution is basically जो रेज अलग-अलग है, UV rays, infrareds, infrared rays, ये तो नेचुरल हो गए, बट एक्सरेज वगैरह जो हम यूज करते हैं, जो हमारे न्यूक्लियर पावर प्लांट में हम यूज करते हैं, ये सारी चीजें जो भी हम यूज करते हैं रेडियो एक्टिव चीजें कही जाती है। तो ये भी पोल्यूशन का बहुत ज्यादा इम्पैक्ट गिरता है हमारे लिविंग बीइंग्स पे एंड अदर लिविंग ऑर्गेनिजम्स पे। नीड ऑफ ENVIRONMENTAL CONSERVATION, तो जरूरत ENVIRONMENTAL CONSERVATION की। General public is not aware about the rules of environmental conservation. There should be a large scale participation of people in environment conservation. It will be possible to answer the environmental problems only if environmental protection conservation becomes an effective public movement. तो आप कह रहे हैं कि नॉर्मल लोगों को ये इस बात का रियलाइज ही नहीं हो रहा है। जनरल पब्लिक जो होती है उनको ये समझ में नहीं आ रहा है कि ENVIRONMENT बचाना है। पहली बात तो एजुकेटेड लोगों को ये ज्यादा चीज समझ में आती है, और एजुकेटेड लोग भी कितनी बार मैं देखता हूँ कि यार कचरा फेंक रहे हैं। आप भी कितने लोग आप करते होंगे, आप सोचते होंगे छोटा सा रैपर ही तो फेंका, लेकिन वो शुरुआत वहीं से शुरू हो रही है ना, छोटे से रैपर से शुरुआत होती है। ये बात मेंटालिटी की है, बात ये नहीं कि छोटा सा रैपर फेंका कि बड़ा रैपर फेंका कि बड़ा कचरा फेंका। आप जानते होंगे हमारे यहाँ पे अब वेयर I stay, वहाँ पे यहाँ पे खाड़ी है जो we call क्रिक है, you know Vasai, Vasai creek है। तो वहाँ पर से जब ट्रेन जाती होगी, आपने भी कभी नोटिस किया होगा जो अब गाँव वगैरह के इसमें जो ब्रिजेस आते हैं तो खाड़ी होती तो लोग उसमें कचरा फेंकते, सिक्का फेंकते। चलो सिक्का तो एक बार के लिए एक तरह से पोल्यूशन ही हो रहा है कहीं ना कहीं घूम फिर के, बट कचरा फेंकते हो, फूल वगैरह जो पूजा वगैरह का जो होता है वो फेंक देते हैं, तो वो सेंस नहीं बनता ये सारी चीजों का, राइट। वो मतलब हफ्ते भर का आपने घर पे पूजा कर करके हार लगाया, वो सूखा हुआ कचरा आपने ये जमा करके वहाँ पानी में फेंक दिया, तो ये सेंस नहीं बनता, आप वाटर पोल्यूशन कर रहे हो बेवजह का, राइट। तो ये सारी चीजें जो है ये जनरल पब्लिक अवेयर ही नहीं है ये सारी चीजों के लेके, तो वो उतना अवेयरनेस ही नहीं है, तो वो एक्शंस ही नहीं है। तो ये कह रहे हैं कि ENVIRONMENTAL CONSERVATION जो है ये एक पब्लिक मूवमेंट होना चाहिए, एक लोगों को इतना रियलाइजेशन इतना स्ट्रांग होना चाहिए कि वो सब लोग मिलके करेंगे तो ही पॉसिबल होगा। बीचेस जनरली आप सुनते होंगे कि बीचेस इतने गंदे अलग-अलग जगह पे, एंड कितने लोग इनिशिएटिव लेते हैं खुद से ग्रुप बना के एनजीओ के साथ मिलके वो बीच क्लीन करते हैं पर्टिकुलर एरिया का। लेकिन फायदा क्या कि विद इन अ वीक अगर दूसरे लोग आके अगेन उस पर कचरा पट्टी चालू कर देंगे, तो बात मेंटालिटी की है कि लोगों की मेंटालिटी बदलनी है हमें, okay. For this purpose, values like positive attitude, affection towards environment, knowledge about it, etc. should be included, inculcated among the children since their childhood. इसीलिए that is one of the reasons आप ये 6, 7 तब से ही ये टॉपिक पढ़ते आ रहे हो, CONSERVATION, CONSERVATION, air pollution, water pollution, environment CONSERVATION, क्योंकि बच्चों को ये अगर पहले से ये दिमाग में आया तो आप लोग अब ये लेक्चर देखने के बाद आप सोचोगे ये नहीं, यस हमें ENVIRONMENT को बचाना चाहिए। शायद आप अगली बार रैपर, छोटा सा मेंटोस का ही रैपर क्यों ना हो, आप अपने जेब में डालें और प्रॉपरली उसे डस्टबिन में डालेंगे। तो बात कहने की ये है कि ये अफेक्ट आपके अंदर अभी से, इंपैक्ट अभी से गिरेगा, आपके अंदर ये सारी वैल्यूज इनकलकेट की जाएगी, अभी से आपके अंदर ये डेवलप की जाएगी, तब जाके आप ग्लोबल सिटीजन, जब आप बड़े होके जब आप एक you know responsible बनेंगे तो धीरे-धीरे ये सारी चीजें प्रॉब्लम्स कम हो सकती हैं। This will help to make the future generation more aware about the environmental CONSERVATION and protection. वही बात मैंने आपको बताई। So as to achieve this, it is necessary to increase the awareness through education. इसीलिए ये एजुकेशन में हमने है तो टॉपिक एक तरह से देखा जाए तो ज्योग्राफी रिलेटेड टॉपिक हो गया ये पूरा, लेकिन इसलिए हम साइंस में, साइंस में भी हम इसको पढ़ रहे हैं क्योंकि ज्यादा इंपैक्ट हम इसका कराना चाहते हैं बच्चों के ऊपर। Today all the developed, developing and underdeveloped countries have accepted the responsibility of environmental protection. Their efforts are in that direction. They have defined the future plans about environmental protection and have constituted the necessary laws. तो आज की तारीख में हर एक जन ने ये एक्सेप्ट कर लिया है कि उनकी कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटी है ENVIRONMENT को लेके। पहले ऐसा नहीं था, जब हमने नए नए इन्वेंशंस किए थे, स्टीम इंजन की बात करो, सिंपल सा स्टीम इंजन की अगर बात करते तो पहले जो रेल गाड़ियाँ थी जो स्टीम स्टीम के इससे चलती थी, राइट, कोयले से, तो कितना हमने पोल्यूशन कर दिया तभी जब जब वो डिस्कवर किया ये पावर कि कोयला जलाने से स्टीम के पावर से हम लोग इंजन भगा सकते हैं, तो हमने कितना पोल्यूशन तभी कर लिया, राइट। तब हमने ये नहीं सोचा कि अरे ये धुआँ हमको अफेक्ट हो रहा है, है ना। जब स्मोकिंग वगैरह, जब सिगरेट वगैरह ये हुई थी तो सिगरेट पीना कूल माना जाता था। लिटरली हर मूवी में हर एक्टर बोलो या हर कोई स्मोकिंग सिर्फ नाम के लिए करना, लेकिन अब रियलाइज हो रहा है कि स्मोकिंग इंसानों के लिए भी गलत है और ENVIRONMENT के लिए भी गलत है। तो हम लोग कोई भी नई चीज आती है तो हम इतना पागल जैसा उसको यूज कर डालते, उसको इतना एक्सप्लॉइट कर देते और बाद में ऐसे रियलाइज करते अरे हमने तो ये गलत राह पकड़ ली। हमने जब पहले प्लास्टिक नहीं था, सिंपल सा एग्जांपल देता हूँ, प्लास्टिक जब नहीं था, हर एक मेडिकल, हर एक मेडिसिन या हर एक कोई भी इंपॉर्टेंट चीजें, बॉटल्स जो होती थी ग्लास की बॉटल्स होती थी, एंड उसको ग्लास बॉटल में स्टोर करना ही इंपॉर्टेंट होता था क्योंकि ग्लास को हम अलग-अलग शेडेड में कर सकते हैं और अंदर मेडिसिन प्रोटेक्टेड रहे ENVIRONMENT से। तो ये चीज ग्लास से करते और उसको हैंडल करना कितना मुश्किल होता था, राइट। ग्लास कभी भी सिंपल सा ही करो फूट जाता था, राइट। तो जब हमने प्लास्टिक का इन्वेंशन किया तब इतना बूम हो गया इंडस्ट्री पूरा। ग्लास तो अब कहीं ग्लास बॉटल होती ही नहीं है, जहाँ नॉर्मली ग्लास बॉटल होती थी वहाँ भी प्लास्टिक इस्तेमाल होता है, प्लास्टिक बॉटल इस्तेमाल होती है। ये हमने पूरी तरह से यूज कर दिया और अब जाके रियलाइज कर दिया कि प्लास्टिक अब वो जो वेस्ट प्लास्टिक डिग्रेड नहीं होता ENVIRONMENT में, मतलब खत्म नहीं होता है, वो पड़ा रहता है सालों साल, हजारों सालों तक खत्म नहीं होता है। तो प्लास्टिक अब ENVIRONMENT के लिए बुरा है, अब हमको रियलाइज होगा तो अब हम बोलते हैं कि प्लास्टिक यूज मत करो। तो यही बात है कि हम, हम जो है carelessly, not being aware truly of anything, हम केयरलेसली कोई भी चीज एक्सप्लॉइट कर देते और फिर बाद में रियलाइज करते कि ये तो हमने गलत राह पकड़ ली है, तो हम फिर उसको स्टेप्स उसके लिए लेने शुरू करते हैं। तो यहाँ पे वही बात कर रहे हैं कि हर एक कंट्री आज अवेयर है और उसी बेस पे वो अलग-अलग लॉज बना चुकी है। आज की तारीख में प्लास्टिक थैलियां यूज करना बैन है, फाइन लगता है, ओके, बहुत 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 ही ज्यादा लिमिट तक ये बंद हुआ है, लेकिन फिर भी वी कैन सी कि लोग चुपके से प्लास्टिक थैलियां सप्लाई करते हैं या जो भी है यूज करते हैं करके। ENVIRONMENTAL CONSERVATION our social responsibility, ये हमारी एक सोशल, सोशल यानी कि सोसाइटी पूरी सबकी मिलके रिस्पॉन्सिबिलिटी है, हमारा, हमारा, हमें काम, हमारी एक ड्यूटी सौंपी गई है हमें। Since existence of human, there is interrelationship between human and environment. जब से इंसान है इस धरती पे, ENVIRONMENT और ह्यूमन का एक आपस में गिव एंड टेक रिलेशन रहा है। Human stepped on the earth long after formation of the earth. तो ये बात तो मैं स्टार्टिंग में आपको बताया कि अर्थ के फॉर्मेशन के बहुत समय बाद ह्यूमन आए। On the earth, human being proved its superiority as compared to other animals with the help of characters like intelligence, memory, imaginary ability, etc. Human established dominance, domination over the nature. तो इंसान ने अपनी काबिलियत प्रूव कर दी एंड वो सबसे डोमिनेंट, सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट ऑफ द सर्वाइवर बना। Human utilized all the natural resources as much as possible. उसने नेचुरल रिसोर्सेज बहुत ज्यादा यूज कर लिए, जितना हो सके उतना यूज कर लिए। In an attempt to live a satisfactory life, human kept on snatching from, from, from printing mistake है ये, snatching from the nature as much as possible. This led to increase, increase in problems. तो अपनी जरूरतें पूरी करने के लिए, सेटिस्फैक्टरी लाइफ, अ, पूरी करने के लिए, अपना ग्रीड, नॉट द नीड, अपनी जरूरत नहीं कहूँगा मैं एक्चुअली, ग्रीड, अपनी ग्रीड पूरी करने के लिए उसने हर नेचुरल रिसोर्स को बहुत ही ज्यादा यूज कर लिया। From this entire scenario, we can understand that human has crucial role in maintaining the environmental balance. और इतने से, अ, पैराग्राफ से ही आप समझ में आ जाओगे कि ह्यूमन का कितना इंपॉर्टेंट रोल है एनवायरमेंटल बैलेंस करने के लिए। If human has disturbed the environmental balance, then human itself only can conserve and improve the quality of nature. तो डिस्टर्ब करने वाले भी हम ही हैं, तो कंजर्व करना भी हमको ही पड़ेगा और हमारे ही हाथ में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। Many times, general public is unknown that its activities are harmful to environment and thereby unknowingly many activities happen. और अगेन सेम बात, जनरल पब्लिक को अवेयर नहीं होता कि उनके एक छोटे से रैपर फेंकने से क्या अफेक्ट हो रहा है। मुंबई में जब फ्लड्स आए थे उसमें सबसे बड़ा इशू यही था कि हमारा सॉलिड वेस्ट जो था वो हमने ठीक से, अगर सॉलिड वेस्ट दो तरह के वेस्ट होते हैं आजकल आपको हर जगह पे देखने मिलेगा, खास करके पब्लिक प्लेसेस पे, दैट इज स्टेशन वगैरह पे देखने मिलेगा कि there are two type of dustbin आपको देखने मिलेंगे। पहले ऐसा नहीं होता था, पहले एक कॉमन सा एक डस्टबिन होता था जो कोई यूज भी नहीं करता था या इतना ओवर यूज होता था कि कचरा उसके बाहर होता था। लेकिन आपको हर जगह पे अब यू नो दो या तीन तरह के डस्टबिन देखने मिलेंगे। There is wet waste and, uh, dry waste. तो वेट वेस्ट इज बेसिकली जो हम लोग यूज कर सकते हैं एक तरह से कॉम्पोस्ट वगैरह बनाने के लिए, लेकिन ड्राई वेस्ट जो है, सॉलिड वेस्ट बेसिकली जो होता है बहुत ज्यादा, वो फिर से हम यूज नहीं, वो बेसिकली डिग्रेड है, डिग्रेडेबल ENVIRONMENT को खराब कर देगा वो, वैसी सारी चीजें हैं वो, ठीक है, सॉलिड वेस्ट। तो ये चीजें जो है, ये, ये ह्यूमन एक्टिविटी, अगर सॉलिड वेस्ट हमने, अ, पहले से ही ध्यान रखा होता ये अलग करने का और यहाँ वहाँ प्लास्टिक कचरा ये सब नहीं किया होता तो नाले वगैरह जैम नहीं होते, और जब बहुत तेज बारिश होती, फ्लड आता, तो फ्लड जमा, फ्लड क्या होता है, जमा हो जाना पूरा पानी, राइट। तो जमा ही नहीं होता क्योंकि अगर नाले वाले सब कुछ क्लियर है, कचरा ही नहीं है अंदर, तो फ्लो तो पानी फ्लो ही होते रहेगा ना। तो ये सब ह्यूमन ENVIRONMENT ह्यूमन ही सुधार सकता है, कंजर्व कर सकता है, प्रिजर्व कर सकता है।
How do butterflies contribute to environmental balance? Okay, search जरा आप मुझे बताइए बटरफ्लाइज क्या एनवायरमेंटल बैलेंस में हेल्प करेंगे? ओके, बटरफ्लाइज इतने ब्यूटीफुल से इंसेक्ट्स क्रिएचर्स जो है वो क्या एनवायरमेंटल बैलेंस में उनका काम होगा, क्या रोल होगा? बहुत ही सिंपल सा आंसर है इसका, बट आप चाहे तो सर्च कर सकते हैं आप खुद भी। ये सारी चीजें do you know, let's discuss, ये सब कैंसल्ड है। इसमें एक्ट लॉज वगैरह जो आ, है इनएक्ट किए गए हैं अलग अलग you know जो ENVIRONMENT को बचाने के लिए। तो बस हम खाली टाइटल में रीड कर रहा हूँ कि फॉरेस्ट CONSERVATION एक्ट 1980 में हमने बनाया था, जिसमें फॉरेस्ट लैंड को प्रोटेक्ट करना है। अगर जो भी उसको फॉरेस्ट लैंड को किससे प्रोटेक्ट करना है, अभी जो चरावे जो होते हैं ग्रे कैटल वगैरह चराने जंगलों में चले जाते हैं तो पूरा पूरा फॉरेस्ट कैटल खा जाता है, तो ये सब हो जाता है। या नॉर्मल हम लोग घर वर बनाने में हट सिविलाइजेशन सेटल करने में फॉरेस्ट काट देते, तो ये सब में फॉरेस्ट CONSERVATION जिससे वाइल्ड लाइफ को प्रॉब्लम होती है, तो ये सब प्रॉब्लम होती है, तो उसको बचाने के लिए forest conservation act 1980, okay, at least वो एक्ट का ईयर याद रखना थोड़ा सा। तो यहाँ पे वो एक्ट में क्या है कि सेंट्रल गवर्नमेंट आपको माइनिंग एक्टिविटी का परमिशन देगी तो ही आप कर सकते हो, वरना नहीं। जो डिसोबे करेगा यानी नहीं मानेगा उसे जेल की सजा हो सकती है पंद्रह दिन की। ENVIRONMENTAL CONSERVATION एक्ट यानी कि ENVIRONMENT को भी बचाने का एक्ट किया है। अगर आप पोल्यूशन करोगे किसी तरह का, आपके ऊपर केस हो सकता है, आपको फाइन लग सकता है, कम से कम एक लाख रुपए तक का फाइन लग सकता है, पांच साल तक की सजा हो सकती है। तो ये सब चीजें आपको पता होना चाहिए। जनरली आप आ, मुझे इंसिडेंट पता है, मेरे साथ हुआ है, मेरे साथ लाइक मेरे साथ नहीं एग्जैक्टली बट मेरे सामने हुआ है। बोरीवली स्टेशन पे एक बार ऐसा हुआ था कि किसी कोई एक पान पट्टी से किसी ने तो मेंटोस लेके रैपर फेंक दिया। एक सिविल में ही एक आप पहचान नहीं सको वैसा एक आदमी अचानक से उसको ऐसा डायरेक्ट हाथ डालते ही पकड़ के उसको बोला कि सर आपने अभी वो रैपर फेंका, तो वो इज लाइक कि भाई तू क्या क्या कौन है। तो उसने फिर अपना बैज जो छुपा हुआ बैज था वो निकाला, बोलता कि मैं ENVIRONMENT लाइक ये ENVIRONMENT प्रोटेक्शन वाला है, इसमें मेरा ये ध्यान रखने का काम है, आपने वो किया, आपको फाइन भरना है। उससे पाँच सौ रुपये लाइक you know लिए ऑन द स्पॉट उसने उससे। तो कहने की बात यह है कि और उससे उठवाया भी, वो उसने रैपर उठाया मेंटोस का वापस और फिर कचरे में फेंका। तो कहने का बात ये कि बात छोटे से रैपर की नहीं, बात है कि आपकी मेंटालिटी की आप, बात है आप कितना अवेयर हो, आप कितना अपना योगदान रिस्पॉन्सिबली, आप रिस्पॉन्सिबल सिटीजन बनते हो और ENVIRONMENT को प्रोटेक्ट करते हो। इंटरनेट पे ये सारी चीजें थोड़ा सा सर्च करिएगा, जो आपको बोला इंटरनेट माय फ्रेंड, तो ये सारी चीजें थोड़ा आप देखिएगा। ई वेस्ट जिसकी मैं बात कर रहा था, ई वेस्ट रूल, ई वेस्ट यानी कि वही इलेक्ट्रॉनिकल आइटम्स जितनी है जो यूज में नहीं है अभी, वो सारी की सारी होल्ड होते जा रही है। हम लोग उसे कहीं ना कहीं जमा करते जा रहे हैं, कहीं ना कहीं डिस्पोज करते जा रहे हैं, जो कहीं ना कहीं, अच्छा वो मूवी में एक थोड़ा सा आ, मेरे को याद आ रहा है, जो जो डंपिंग ग्राउंड्स होते हैं उसमें ये रोबोट मूवी देखी होगी आपने। रोबोट मूवी में वो, वो जो रोबोट होता है उसको डंपिंग ग्राउंड में फेंक देते हैं, तो वहां पे कितने सारे दूसरे मैकेनिकल ये पड़े रहते हैं, पीसीज एंड ये सब ये सब। तो कहने का बात यह है कि वो सारा ई वेस्ट है, वो पड़ा है कचरा, डंपिंग ग्राउंड, हम लोग डंपिंग ग्राउंड्स का इस्तेमाल करते हैं। तो ये सब हम लोग एक लैंड है जिसपे हमने इतना सारा कचरा रखा हुआ है, बस कचरा जमा करके रखा हुआ है। तो ये सारी चीजें जो है ये ENVIRONMENT का बैलेंस बिगाड़ देती है। तो हमें बहुत ही रिस्पॉन्सिबल होना है। A big story of a small man. तो जाधव मोलाई करके एक व्यक्ति है आसाम के, नोमैडिक ट्राइब से बिलोंग करते हैं ये। इन्होंने बहुत ही इंपॉर्टेंट काम कर लिया था। इन्होंने सोलह साल की उम्र से पहली बात ये फॉरेस्ट वर्कर है एंड इन्होंने अकेले रहकर अराउंड 1360 एकर्स का लैंड एरिया फॉरेस्ट वापस पूरा उगा के रख दिया। वहां पे फॉरेस्ट नहीं था उतना, पूरा उन्होंने पूरा बहुत ही ज्यादा मेहनत करके उन्होंने ये काम किया। सो, उनकी ये स्टोरी दी गई है। Let's just read that. Jadhav Molai Payang Payang is a highly capable person, बहुत ही केपेबल है ये। Born in nomadic tribe of Assam, born in 1963, he is a working as a forest worker since the age of 16 years. Once, large number of snakes died in the flood of Brahmaputra river flowing by the village. तो आसाम के यहाँ से ब्रह्मपुत्र रिवर फ्लो होती है, आपको पता होगा, हमने ज्योग्राफी में पढ़ा था। As a preventive measure, Molai planted 20 bamboo plant, plantlets. तो उन्होंने क्या किया, बैम्बू प्लांटलेट्स, बैम्बू प्लांटलेट्स लगा दिए। In 1979, the local social forestry department began a social afforestation. Deforestation का ऑपोजिट क्या होता है? अफॉरेस्टेशन। डिफॉरेस्टेशन यानी झाड़ काटना, अफॉरेस्टेशन यानी झाड़ लगाना ताकि फॉरेस्ट फिर से बना रहे। On 200 hectares of land, Molai was one of the few forest workers who were looking after the project. Molai continued to plant trees even after the completion of the project. तो प्रोजेक्ट होने के बाद भी इन्होंने अपना काम जारी रखा। As a result, his continuous work of planting and caring for the trees, the barren area witnessed the forest cover of 1360 acres. तो इतना लैंड पूरा जंगल से भर दिया। Today this jungle is is in Koki Kokilamukh of Jorhat district of Assam. Is the result of hard work of 30 years. 30 साल से इन्होंने ये काम किया हुआ है। He has been awarded prestigious Padma Shri award by the government. इन्हें पद्मश्री अवार्ड भी मिला है India for this unparalleled work. Now it is well known as Molai Jungle. इसे मोलाई जंगल उनके नाम से भी कहा जाता है, Molai jungle. Many people come together to destroy the forest, but a single person is if determined can establish a new forest. तो आप कह रहे हैं कि बहुत लोग मिलके जंगल बर्बाद करते हैं, लेकिन अगर एक आदमी डिटरमाइंड हो, डिटर्मिनेशन, मैंने आपको मेरे वीडियोस में कितनी बार बोला होगा कि if you are determined enough to score you can score it. तो डिटर्मिनेशन हो तो कुछ भी कर सकते। तो एक अकेले आदमी ने पूरा नया फॉरेस्ट बना दिया। तो आपको भी वैसा डिटर्मिनेशन रखना है अपने ENVIRONMENT को प्रोटेक्ट करने के लिए कम से कम।
Environmental conservation and biodiversity, most harmful effect of environmental pollution occurs on the living organism. तो कब से एक ही बात बार बार घुमा घुमा के एक ही बात कर रहे हैं। एनवायरमेंटल पोल्यूशन से किसको हार्म हो रहा है? लिविंग ऑर्गेनिज्म को हार्म हो रहा है। Have you seen some examples of this in your area? Our living world has been richly diverse. It consisted of varieties of plants and animals. However, we are not able to see some specific animals about which we had listened from, uh, our earlier generations. Who is responsible for this? तो कितने हम कहते हैं बेसिकली एक्सटिंक्ट हो गए जो स्पीशीज जो अब नहीं रहे, तो वो सब कहाँ चले गए, तो वो कौन इसका जिम्मेदार है कि वो लोग आज नहीं है। Biodiversity is the richness of living organism in nature due to the presence of varieties of organisms, ecosystems and genetic variation within a species. Biodiversity occurs at three different levels. तो बायोडाइवर्सिटी क्या होता है अभी? बायोडाइवर्सिटी यानी कि डाइवर्सिटी का मतलब होता है अलग अलग अलग। डाइवर्सिटी मतलब अलग अलग। India is a diverse country क्योंकि यहाँ पे अलग अलग जाति, अलग अलग बैकग्राउंड से लोग, अलग अलग कल्चर से लोग बिलोंग करते हैं। So India is a diverse nation, okay. इसलिए हमारा टैगलाइन भी वो है, unity in diversity, right. So biodiversity क्या हो गया? तो ये जो हमारा बायोलॉजिकल जो पूरा ये है उसकी डाइवर्सिटी अलग-अलग होना, तो उसमें तीन तरह के आते हैं, genetic diversity, species diversity and ecosystem diversity. तो एकदम सिंपल, जेनेटिक डाइवर्सिटी क्या होती है कि हर एक इंसान इंसान ही है, वो स्पीशीज इंसान की है, लेकिन उसमें हर एक इंसान अलग दिखता है, हर एक इंसान अलग दिखता है। ये हम लोग फर्स्ट चैप्टर में भी बात कर चुके थे, जीन्स का जब पढ़ रहे थे, जेनेटिक्स के बारे में पढ़ रहे थे कि सबके पास दो आंखें, एक नाक, एक मुंह, दो हाथ, पूरा सब स्ट्रक्चर सेम है, सब लोग ह्यूमंस है, लेकिन सब ह्यूमन अलग-अलग दिखते हैं। यार कैसे, how this, this is possible? Because of the genes. तो उसे कहते हैं genetic diversity. Let's read this. Occurrence of diversity यानी कि डिफरेंस आ जाता है among the organisms of the same species in genetic diversity. तो ह्यूमन एक पूरा सेम स्पीशीज है, उसमें अलग-अलग अलग-अलग अलग सब अलग दिखते हैं। Example, each human being is different from other. Possibility of wiping out the species arises if there is decrease in the diversity within the species whose members involved in sexual reproduction. तो जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करते हैं उनके अंदर अगर ये जेनेटिक डाइवर्सिटी कम हो जाती है तो वो पूरी स्पीशीज का पूरी तरह से खत्म हो जाने का चांसेस हो जाता है। स्पीशीज डाइवर्सिटी, स्पीशीज डाइवर्सिटी क्या हो गई? तो अलग-अलग स्पीशीज जो अवेलेबल है, जैसे एनिमल्स बोला तो कितने अलग-अलग एनिमल्स है यार, जिराफ है, टाइगर है, लायन है, मंकीज है, जेब्रास है, तो अलग-अलग अलग सब है तो एनिमल्स ही। तो स्पीशीज एनिमल्स के अंदर अलग-अलग अलग कितने तरह के एनिमल्स, वैसा। तो innumerable species of organisms occur in the nature. This is called a species diversity. Species diversity includes various types of plants. तो प्लांट्स बोला तो सबको पता है प्लांट्स क्या होता है, लेकिन प्लांट कौन सा, तो कितने अलग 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 तरह के प्लांट होते हैं, उसके अंदर भी अलग अलग उनकी जेनेटिक डाइवर्सिटी हमको देखने मिलेगी। तो that is species diversity.
ECOSYSTEM diversity, ECOSYSTEM diversity यानी कि पूरा का पूरा ECOSYSTEM क्या था, एक पर्टिकुलर ज्योग्राफिकल एरिया जहां पे बायोटिक अबायोटिक इंटरैक्ट करते हैं, तो वो अलग-अलग ज्योग्राफिकल एरिया के हिसाब से अलग-अलग ECOSYSTEM आपको मिलेंगे, तो वो हो जाएगा ECOSYSTEM diversity. Many ecosystems are present in each each region. एक रीजन में बहुत सारे ECOSYSTEM मौजूद होते हैं। ECOSYSTEM is formed through the interaction between plants, animals, their habitat and changes in the environment. Each ecosystem has its own characteristics, plants, animals, microbes, abiotic factors. Ecosystems are also of two types, natural, artificial. तो ECOSYSTEM के बारे में ऑलरेडी ये सब बात कर चुके हैं हम लोग कि एनिमल्स, प्लांट्स सबका इंटरेक्शन, हैबिटेट यानी जहां वो रहते हैं उनका घर, वो सबका इंटरेक्शन ही ECOSYSTEM है। एंड ये अलग-अलग आपको एक रीजन में मिलेंगे। जैसे कि मैंने आपको पहले भी बोला कि आपको पोलार बेयर कहाँ पे मिलेगा, पोलार बेयर आपको पोलार रीजन में, उसके रीजन जो है वहां पे ही वो ECOSYSTEM में आपको मिलेगा, राइट राइट। मुंबई में आपको पोलार बेयर नहीं मिलेगा, राइट। तो तुंद्रा वेजिटेशंस तुंद्रा रीजन में मिलेंगे। तुंद्रा यानी कि जो ये कोल्ड रीजन होते हैं तुंद्रा रीजन कहते हैं, राइट। तो ये हर एक तरह का अलग-अलग ECOSYSTEM होता है। फिर सेक्रेड ग्रूव्स क्या है? सेक्रेड ग्रूव्स तो ये एक्चुअली आपके ज्योग्राफी के फर्स्ट चैप्टर में भी थोड़ा सा इसका बात था, देवराई जिसे कहते हैं, देवराई। तो सेक्रेड ग्रूव्स आर बेसिकली भगवान के नाम पे हमने उसको बचा के रखा है एक तरह से, वो हो गया बात। वो झाड़, वो जंगल, वो एरिया प्रोटेक्टेड रहना चाहिए क्योंकि वो uh, कुछ ना कुछ पूजा या ऐसे सब हम उसको मान, कुछ ना कुछ हम उसके ऊपर एक्टिविटी करते हैं, रिलीजियस एक्टिविटी परफॉर्म करते हैं या उसको बहुत ही सेक्रेड uh, मानते हैं, होली मानते हैं। Forest conserved in the name of God and considered to be sacred is called sacred groves. These are in fact sanctuaries conserved by the society, not by the government forest department. तो इसे कोई गवर्नमेंट नहीं करती, इसे खुद ही पर्टिकुलर लोकल एरिया ही कहते कि नहीं नहीं वो जंगल नहीं काटना है, वो जंगल पे वहां पे वो सारे झाड़ है जो हमारे भगवान को अर्पित है या हमारे भगवान को डिग्निफाई करते हैं, तो उसे हम नहीं डिस्ट्रॉय करेंगे ऐसा। As it has been conserved in the name of God, it has a special protection. These clusters of thick forest are present not only in Western Ghats of India, but in the entire country. तो सिर्फ ये वेस्टर्न घाट्स हमारे यहाँ पे नहीं देखने मिलेंगे, बट पूरे कंट्री में देखने मिलेंगे आपको। More than 13,000 sacred groves have been reported in India. Where are such sacred groves in Maharashtra? Make a list and visit with your teachers. तो ये हम जा तो नहीं पाएंगे, बट uh, महाराष्ट्र में जैसे कि मैंने आपको बोला कि ज्योग्राफी के फर्स्ट चैप्टर में ही जो हमारा ट्रैवल वाला चैप्टर था जो हमने नहीं किया था, अब मुझे लगता है वो करना पड़ेगा मुझे, उसमें इसकी बात हुई थी। वो लोग जब सिंधुदुर्ग वगैरह से पूरे you know यहाँ पे आते हैं मुंबई में, पूरा ट्रैवल जो है वो रूट, उसमें वो लोग ने बीच में यहाँ पे देवराई की बात की थी, वो जो मुझे याद आ रहा है। So sacred groves are basically conserved forest by the society, by the locality of that particular region.
Some symbols are given below. Find the meaning of those symbols in the relation with environmental conservation. Make a list of other symbols. तो एकदम सिंपल सा आप कचरा मतलब कचरा डस्टबिन में फेंको, फिर ये स्विच आपको प्लांट से जो जुड़ा है that is eco eco saving वाले चीजें इलेक्ट्रॉनिक के ऊपर आपको देखने मिलेगा, उस पर लिखा रहता है इकोलॉजिकली कितना अच्छा है, इकोलॉजिकली कितना सेविंग करता है पावर का। सो, ये सिंबल आपको इलेक्ट्रॉनिक एसीज या ये सारी चीजों पे टीवी वगैरह पे देखने मिलेगा। फिर साइकिल यानी कि साइकिल की जोन, साइकिल यूज करो ज्यादा, फ्यूल बचाओ बेसिकली, तो साइकिल, साइकिल जोन। फिर वाटर, सेव वाटर का यहाँ पे इमेज है। और भी आप इमेज रिसाइकल वगैरह जो अलग-अलग होते हैं आप उसके बारे में सर्च आउट कर सकते हो। How can biodiversity be conserve, ये आपको नहीं आएगा क्वेश्चन कि how can biodiversity be conserve, but मेरा मानना है कि आपको ये पता होना चाहिए, तो I am gonna read this points. Protecting the rare species of organism, जितने भी रेयर है जो स्पीशीज है उसको बचाना, जैसे टाइगर को हम बचा रहे हैं। Establishing national, uh, national parks and sanctuaries, national parks and sanctuaries को डेवलप करना, अच्छे से मेंटेन करना। Declaring some region as bio reserves, तो कुछ रीजन को डिक्लेयर ही कर दो कि इसको प्रोटेक्ट करके रखना है, तो बायो रिजर्व है ये, अच्छा खासा पूरा बायोस्फीयर है वहां पे, अ, उसको प्रोटेक्ट करना है अपने को बायोडाइवर्सिटी की वजह से। Projects for conservation of special species, कोई स्पीशीज है जिसको बचाना बहुत जरूरी है तो उसको, जैसे टाइगर प्रोजेक्ट एक तरह से बचाने वाली बात होगी, right. Conserving all plants and animals, हर तरह के प्लांट्स एनिमल्स को बचाना ही चाहिए। ऑब्जर्विंग द रूल्स, तो रूल्स फॉलो करने चाहिए। Maintaining record of traditional knowledge, और ट्रेडिशनली नॉलेज जो था जिसमें हमारे पूर्वजों ने कुछ अच्छी चीजें की थी, तो उस तरह से उसको मेंटेन करना है। Till now, we have studied the rules and regulations about environmental conservation and protection in this lesson. Many people in the society are voluntarily coming together to perform this noble work. Many institutes at state, national, international level are involved in this work. तो N G Os अलग-अलग होते हैं, वॉलंटरी, uh, वॉलंटरी यानी कि खुद से करना, वॉलंटरी ऑर्गेनाइजेशंस, कुछ नाम दिए यहाँ पे, ये सब नाम आपको नहीं पूछे जाएंगे बट आपको पता होना चाहिए। तो some of them are like Bombay Natural History Society Mumbai में मौजूद है, Chipko centre theory, Chipko, Chipko movement आपको याद है, मैंने हम लोग बहुत बार बात कर चुके हैं चिपको मूवमेंट की। फिर इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस कुछ दिए, International Union of Conservation of Nature तो स्विट्जरलैंड में है, World Wildlife Fund New York, Bird Life International Cambridge. तो ये अलग-अलग लोग, ये ऑर्गेनाइजेशंस अपने तरफ से पूरी कोशिश करती है, अ, ENVIRONMENT को प्रोटेक्ट करने के लिए। अ, फिर आपको माई रोल इन ENVIRONMENT, आपका क्या रोल है, आपको क्या करना चाहिए, आप क्या कर सकते हो, वो सारी बातें लिखी है। कंट्रोल कर सकते हो, क्या कंट्रोल कर सकते हो कि प्रिवेंटिंग द हार्म, हार्म कम करो, प्रिवेंटिंग हार्म करो ही मत एक तरह से, स्टॉपिंग द हार्मफुल एक्टिविटीज करो ही मत, चेंजिंग द माइंडसेट, अपना सोच बदलो, एक छोटा सा रैपर भी मत फेंको, कचरा बाहर मत फेंको, अब पानी नाले में सूखे फूल पूजा वूजा करके मत फेंको।
Production, revival of harm factors of environment, attempting innovation, कुछ ऐसा इनोवेशन करो जिससे बेटरमेंट कुछ कर सको, या प्रोडक्शन उस चीजों का कम करो जिससे ENVIRONMENT को अफेक्ट हो रहा है। अवेयरनेस, लोगों को अवेयर करो by educating them, guiding them, awareness फैला के, ऑर्गेनाइजेशन, इमिटेशंस, पार्टिसिपेशन, ये सारी चीज करके लोगों को इन्वॉल्व करो ज्यादा से ज्यादा। प्रिवेंशन, रोकिए हार्म, हार्मफुल चीजें रोकिए, नए प्लान्स बनाइए, हार्मफुल जो फैक्टर्स है उसको रोकिए। PRESERVATION, बचा के रखिए, जो बचा है उसको ब-, जो लेफ्ट ओवर यानी जो बचा कुछ है उसको और बचा के रखिए, जो फर्दर लॉस होने वाला है उसके लिए कुछ सोच के रखिए, रेमेडीज सोच के रखिए, तरीके, रेमेडीज यानी तरीके सोच के रखिए कि कैसे और लॉस कम, कम किया जाए और अननोन रीजन्स को प्रिजर्व किया जाए। एंड CONSERVATION, जो जितनी अवेलेबल रिजर्व है उसको कंजर्व करके रखो। सो सिंपल सा आपको खुद बेसिकली रियलाइज करना है कि हमारी बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी है ह्यूमन की। Okay, next, hotspots of biodiversity. Hotspots यानी कि अब ये रीजन बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है फिलहाल के लिए ध्यान देने के लिए, तो हॉटस्पॉट्स कहे जाते हैं। 34 highly sensitive biodiversity spots are reported all over the world. पूरे वर्ल्ड में 34 बहुत ही ज्यादा सेंसिटिव एरिया रिपोर्ट किए गए हैं। Such areas had once occupied 15.7% of area of earth. At present 86% of the sensitive areas are already destroyed. तो ये अर्थ का 15% थे, उसमें से उनका 86% डिस्ट्रॉय हो चुका है आज की तारीख में। Presently only 2.3% area of earth has been left over with sensitive spot. तो कहाँ 15% और आज की तारीख में सिर्फ 2.3% एरिया ही मतलब यू नो सेंसिटिव स्पॉट ये है, बचा बचा हुआ है। इट इंक्लूड्स, उसके अंदर क्या क्या आता है, 1,50,000 प्लांट स्पीशीज है, which are 50% of the world count. जो वर्ल्ड के 50% प्लांट्स है वो सारे के सारे उसी सेंसिटिव स्पॉट से बिलोंग करते हैं। तो इमेजिन करिए अगर वो चले गए, वो प्लांट स्पीशीज अगर चले गए तो हमारे वर्ल्ड के 50% प्लांट स्पीशीज नष्ट हो जाएँगे। तो ये आपको समझना है, थोड़ा सा हमें ध्यान रखना है उस चीज का। As far as India is concern, इसमें अगर इंडिया की बात करें तो out of 135 species of animals, 85 species are found in jungles of eastern region. तो हमारे यहाँ पे 85 अलग-अलग तरह के एनिमल्स मिलते हैं ईस्टर्न रीजन में खाली। About 1500 endemic plant species are found in Western Ghats. 1500 endemic, endemic मतलब जो पर्टिकुलर उस रीजन में ही पाए जाएँगे, नेटिव टू दैट प्लेस, वो कहीं और नहीं मिलेंगे आपको, उस रीजन में ही मिलेंगे। तो जरूरी है उसको बचाना, क्योंकि वही रीजन, वही क्लाइमेटिक कंडीशन में वो प्लांट उगता है, तो कहीं और नहीं उगेगा वो। तो 1500 वैसे एंडेमिक है वेस्टर्न घाट्स में खाली। Out of total plant species in the entire world, 50,000 are endemic. अभी पूरे वर्ल्ड काउंट दे रहे कि जितने भी टोटल स्पीशीज है उसमें से 50,000 एंडेमिक है। एंडेमिक यानी कि वो सिर्फ जगह पे ही है, मतलब उन सारी जगहों को अच्छी तरह से बचाना है, क्योंकि अगर वो चले गए तो दूसरी कोई जगह पे, दूसरे कोई ENVIRONMENT, दूसरे कोई क्लाइमेट के अंदर वो प्लांट फिर से उगाए नहीं जा सकते हैं।
Collect more information, इसके बारे में थोड़ी सी आप और खुद डिटेल थोड़े से निकालिए, आपको थोड़ा और मजा आएगा। Three endangered heritage places on of the country. The Western Ghats spread over the states of Gujarat, Maharashtra, Goa, Tamil Nadu and Kerala has been endangered due to mining industry and search for natural gas. Habitats of Asiatic lion and wild bison on of this region have been under threat. तो वेस्टर्न घाट्स पूरा जो फैला हुआ है वहाँ पे माइनिंग एक्टिविटीज और नेचुरल गैस की तलाश में हमने बहुत सारा उसे खराब कर दिया, जिसकी वजह से लायंस एंड बाइसन्स का उनका रहना खराब हो गया। हैबिटेंस यानी उनका रहने की जगह है वो। Manas sanctuary of the Assam is under threat due to dams and indiscriminate use of water. तो वहाँ पर डैम बना दिया तो वहाँ पे भी प्रॉब्लम हो गई सैंक्चुरी में। Tiger and rhino in that region are under threat, वहाँ पे इनको प्रॉब्लम है टाइगर एंड राइनोज को। Sundarban sanctuaries of West Bengal is reserved for tigers. However, the tiger population and overall local environment is seriously challenged by dam deforestation, excessive fishing, trenches dug for the same. तो यही सारी ह्यूमन एक्टिविटीज है सारी की सारी। डैम क्यों बनाते हैं हम लोग? क्योंकि हमें एनर्जी जनरेशन करना है, हमें पानी का चैनल्स क्रिएट करके अपने फॉरेस्ट, सॉरी कल्टीवेशन के लिए लेके आना है। ये फिर डिफॉरेस्टेशन कर रहे हैं क्योंकि अगेन डैम बनाने के लिए फॉरेस्ट काटना पड़ रहा है, क्योंकि नदी तो फॉरेस्ट के बीच से जा रही होगी, राइट। फिर लोग सेटल हो रहे हैं, इंडस्ट्री सेटल हो रही है, फिशिंग कर रहे हैं, ये सारी चीजों की वजह से अगेन हम लोग टाइगर्स एंड जितने भी एनिमल्स हैं आसपास की नेचुरल चीजों को है तबाह कर रहे हैं। क्लासिफिकेशन ऑफ थ्रेटेंड स्पीशीज, तो अलग-अलग क्लासिफिकेशन दिया है। ENDAGERED SPECIES क्या कही जाती है, एंडेंजर्ड, सो जो डेंजर में है ऐसा। Either number of these organism is declined or their habitat is shrunk to such an extent that they can be extinct in near future if conservative measures are not implemented. तो ये वो स्पीशीज है एंडेंजर्ड, यानी कि जिसका रहने का हैबिटेट कम हो चुका है, रहने की जगह कम हो चुकी है। तो रहने की जगह कम हुई है तो अंदर उनके पास जगह कम है तो वो धीरे-धीरे एक्सटिंक्ट हो सकते हैं, या उनके खुद के नंबर ही कम हो चुके हैं। तो for example lion tailed monkey जो है, जो फोटो दिख रहा है आपको, and, uh, and lesser florican, lesser florican एक बर्ड है वो। रेयर स्पीशीज, तो रेयर स्पीशीज कौन होते हैं? Number of these organisms is considered declined, ये बहुत सारे इनका नंबर ऑलरेडी डिक्लाइन हो चुका है। Organisms on this of this species being endemic may become extinct very fast. अब ये लोग एंडेमिक है, एंडेमिक यानी ये पर्टिकुलर रीजन में ही पाए जाते हैं, उसके अलावा कहीं और देखने नहीं मिलेंगे, तो उसके वजह से और इनका एक्सटिंक्शन फास्ट हो रहा है। एग्जाम्पल रेड पांडा, जो आप अगेन फोटो देख सकते हो, मस्क डियर, ये सारे एंडेमिक एनिमल्स है और ये बहुत ही रेयर स्पीशीज माने जाते हैं। वल्नरेबल स्पीशीज, वल्नरेबल यानी कि जिसको अब वो रेयर बन जाएँगे, वो धीरे-धीरे टुवर्ड्स, uh, एक्सटिंक्शन जा रहे, डिक्लाइन की तरफ जा रहे हैं। Number of this organism extremely less and continues to decline, तो इनके नंबर कम होते जा रहे हैं। Continuous decline this number is a worrisome reason, for example lion and tiger. तो इसीलिए जैसे टाइगर की मात्रा बहुत कम हो गई तो हमने टाइगर CONSERVATION प्रोजेक्ट्स अलग-अलग चालू किए, टाइगर रिजर्व्स चालू किए, ताकि उसे हम वल्नरेबल स्पीशीज से निकाल सकें। Inter in indeterminate species, indeterminate species. These organisms appear to be endangered, but due to their some behavioral habits like shyness, there is no definite and substantial information. Example, giant squirrel, शिकरू भी जिसे कहा जाता है। तो इनडिटर्मिनेंट स्पीशीज यानी इनको हम क्लासिफाई नहीं कर सके, डिटरमाइन ही नहीं कर सके कि ये है कि नहीं है, क्योंकि इनका नेचर जो है कुछ बहुत ही शाय होते हैं जो ओपनली कहीं पे दिखाई नहीं देते, तो ये हमें दिखाई नहीं दिए हैं, तो हम लोग कंफर्म नहीं कर सके कि ये चले तो नहीं गए सारे। जैसे कुछ टाइम तक स्पैरोज कहीं पे दिखाई नहीं दे रहे थे, लाइक फॉर मेरे लोकेलिटी के हिसाब से तो स्पैरोज कुछ टाइम तक कहीं दिखाई नहीं दे रहे थे, अब अचानक से फिर से हर जगह पे स्पैरोज नजर आ रहे हैं। तो स्पैरोज जब दिखाई नहीं दे रहे थे तो हम सोच रहे थे कहाँ चले गए सारे के सारे, राइट। तो वैसी बात है ये। Speciality of the day, twenty second March, twenty second May world biodiversity day celebrate किया जाता है। Survey the plants animals in your area, maintain a record. तो ये थोड़ा सा देखिए आप अपने एरिया में प्लांट्स एनिमल्स कौन से पाए जाते हैं। Do you know, always remember, think. Okay, chapter end हो गया हमारा। So international union conservation nature of nature जो है रेड लिस्ट बनाती है, उसमें रेड लिस्ट में ENDAGERED SPECIES होते हैं। पिंक पेजेस डिस्क्राइब करते हैं कि कौन से एंडेंजर्ड है और ग्रीन पेज बताते हैं कि अब वो सेफ हो चुके हैं। सो, ये कुछ बातें अगेन चैप्टर बहुत ही सिर्फ इंफॉर्मेटिव था, आपको सिर्फ समझाने के लिए, आपको सिर्फ ये रियलाइज कराने के लिए कि कितना जरूरी है आपका योगदान, आपके सिंगल पर्सन का योगदान कितना जरूरी है। अब ये मत सोचिएगा कि मैं अकेला क्या कर सकता हूँ, क्योंकि हमने इंग्लिश में पढ़ा था कैलाश सत्यार्थी जी के स्टोरी में कि एक अकेली चिड़िया जब फॉरेस्ट को बुझाने का सोच सकती है तो आप अकेले क्यों नहीं, और एक अकेला इंसान जो आसाम में पूरा जंगल फिर से ला सकता है, मोलाई जैसे लोग, तो आप क्यों नहीं। तो कंजर्व करिए, प्रिजर्व करिए, प्रोटेक्ट करिए, आ, कम हार्म करिए या हार्म मत करिए हो सके तो, अपने हाथ में होता है सारी चीजें। And that's all. I hope आपको समझ में आया chapter and I I hope आपको पसंद आया चैप्टर। लाइक करिए, शेयर करिए, SUBSCRIBE करिए CHANNEL को and thank you so much. Take care, be home, be safe.